नमस्कार दर्शकों, एक बार फिर आप सबका हृदय की गहराइयों से स्वागत करना चाहूंगा Hare Krishna TV की इस अमेजिंग प्रस्तुति में Aapke Mann Ki Baat हमारे साथ। माफी मांगना चाहूंगा, कुछ टेक्निकल डिफिकल्टीज के कारण आज का शो काफी डिले हो गया, लेकिन आज का जो टॉपिक है वो बड़ा ही इंटरेस्टिंग है और एक ऐसा पेचीदा टॉपिक है जिसके बारे में हम सबको जानना चाहिए क्योंकि हम सब उससे गुजरते हैं। आज का टॉपिक है आत्मा की इस जर्नी के बारे में। भारत ऐसा देश है जहां हम सब जानते हैं कि हम सब आत्मा हैं और जन्म जन्मांतर के बाद हमें दूसरा शरीर मिलते रहता है अपने कर्मों के हिसाब से। प्रश्न ये उठता है कि आत्मा पुराने शरीर को छोड़ के नए शरीर में कैसे आती है? जब बच्चा माँ के गर्भ में रहता है तब आत्मा आती है, या फिर इसके पीछे के क्या डायनेमिक्स है? इन सब पेचीदा क्वेश्चंस और इन सब प्रश्नों को शास्त्रों के नजर से आइए समझते हैं और गहराई में जाते हैं। आज के एक बहुत ही स्पेशल गेस्ट के साथ गुड़गांव से हमारे स्पेशल गेस्ट रामेश्वर गिरधारी प्रभु जी यहाँ हैं और he is a motivational speaker, lifestyle coach हैं। वहाँ हजारों की संख्या में फैमिलीज, यूथ सबको इंस्पायर कर रहे हैं। आइए आज उनका आश्रय लेते हैं और इस प्रश्न के बारे में और गहराई में समझते हैं कि आत्मा की ये जर्नी क्या होती है, कैसे वो नए शरीर में आती है, जब बच्चा छोटा होता है तब, या फिर जब बच्चा बड़ा होता है तब, या फिर छह महीने का होता है, या माँ के गर्भ में शुरुआत से ही आ जाती है। इन सब पेचीदा प्रश्नों को समझते हैं। तो सबसे पहले welcome करते हैं रामेश्वर गिरधारी प्रभु जी को। आपका बहुत बहुत स्वागत है प्रभु जी।
Thank you so much.
अ, बहुत लंबे अरसे के बाद हम मिल रहे हैं, बहुत अच्छा लगा आपसे मिल करके। कुछ टेक्निकल डिफिकल्टी थी, मैं दर्शकों से माफी मांगना चाहूंगा, लेकिन I am sure जब जब आप आते हैं ये शो बड़ा ही इंटरेस्टिंग मोड़ लेता है, बहुत सारे इंटरेस्टिंग डायनेमिक्स हम डिस्कस करते हैं।
Same.
I hope आज का शो भी ऐसा ही कुछ रूप दिखाने वाला है। तो दर्शकों डटे रहिए, आप सबसे विनती करूंगा, हमारे जितने भी, अ, दर्शक हैं, आपके जितने भी रिलेटिव्स, कलीग्स, जितने भी, अ, आसपास के लोग हैं आपके सर्कल ऑफ इन्फ्लुएंस में, हर किसी को आज के शो का लिंक शेयर कीजिए और please request them to come. शुरू करते हैं प्रभु जी।
अ, मेरा पहला प्रश्न कुछ इस प्रकार से गुजरता है प्रभु जी, बहुत दशकों पहले ये चर्चा चलती थी, यूएस में लोग बोलते थे कि अ, मैं अमेरिका की बात कर रहा हूँ, लोग सोचते थे कि ये जब सातवां मंथ होता है, जब बच, जब बच्चा माँ के गर्भ में सातवें महीने में पहुंचता है, तब शायद आत्मा पहुंचती है, तो वो लोग शायद ऐसा बोलते थे कि उस समय अबॉर्शन उसके पहले हो जाना चाहिए, उस समय नहीं करना चाहिए। फिर साइंस थोड़ा और डेवलप हुआ, उन लोगों को समझ में उन्होंने बोला नहीं नहीं पांचवें मंथ से पहले नहीं करना चाहिए। तो ये जो साइंस और उनका जो नॉलेज है बड़ा ही कंफ्यूज जैसा है, और इतना घासली एक्टिविटी जैसा अबॉर्शन जिसमें कि एक आत्मा को ही मारने का प्लानिंग चल रहा है, वो भी गर्भ में, इन सब ये चीजें बड़ा कन, बड़ी कंफ्यूजिंग लगती है। तो सबसे पहले तो मैं जानना चाहूंगा कि शास्त्रों की नजर से आत्मा कब इंटर करती है, और तब ये सब पेचीदा सवाल जो है, जो अबॉर्शन से रिलेटेड, ये सब हम बाद में लेंगे, लेकिन सबसे पहले आत्मा की जर्नी क्या होती है? ये सोल रहता ही, आत्मा जिसे हम इंग्लिश में सोल या स्पिरिट सोल कह सकते हैं, where does the soul live, ये रहता कहाँ है?
Yes.
आत्मा कहाँ से आती है? कहीं पेड़ से टपकती है, कहाँ से आती है उस शरीर में? इस बारे में थोड़ा समझते हैं।
Yes, thank you so much Prabhu. In fact जैसा आपने बताया कि ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है और इस प्रश्न का उत्तर हमारे जीवन की बहुत सी समस्याओं को हल कर सकता है। तो जब आत्मा की बात होती है तो सबसे पहले आ, इसकी थोड़ी सी शुरुआत में जाएंगे, इसको समझने का प्रयास करेंगे। विशेष रूप से जो आत्मा के विषय में हमें जानकारी मिलती है वो शास्त्रों के माध्यम से, और विशेष रूप से भगवत गीता में हमें इसके विषय में बहुत ही डिटेल में समझने को मिलता है। तो इन शॉर्ट अगर हम बात करें तो जिसके विषय में भगवत गीता में भगवान श्री कृष्ण कह रहे हैं ममे वांशो जीवलोके, कि ये जो आत्मा है ये भगवान का अंश है, भगवान का अंश है और भगवान के साथ इसका एक संबंध है। लेकिन जब वो जीवात्मा भगवान के साथ अपने उस संबंध को भूल जाती है तो वो इस लोक में आती है, इस भौतिक जगत में आती है। आत्मा यानी कि स्पिरिट, वो स्पिरिचुअल है, उसका अपना एक स्पिरिचुअल प्लेस है। लेकिन जब भगवान के साथ अपने उस संबंध को भूल कर वो भगवान से अलग एंजॉय करने की जो प्रोपेंसिटी है, उसकी एंजॉइंग प्रोपेंसिटी, हाँ, उसके कारण वो भगवान से अलग होकर इस भौतिक संसार में आती है। और भगवान कह रहे हैं मनः षष्ठानि इंद्रियाणि प्रकृति स्थानी कर्षति। तो जब वो इस भौतिक जगत में आता है तो इस भौतिक जगत में मन और इंद्रियों के माध्यम से वो संघर्ष करता है। और इस भौतिक संसार में आने पर उसे भौतिक शरीर भी चाहिए, तो उसी के अनुसार जैसी उसकी इच्छा होती है उसके अनुसार उसको अलग-अलग प्रकार के शरीर दिए जाते हैं। तो शास्त्रों में जैसा कि इसका वर्णन आता है कि चौरासी लाख प्रकार की योनि, जलजा नवलक्षाणि स्थावरा लक्ष विंशति, कृमयो रुद्र सांख्यानाम पक्षिणाम दस लक्षणम। तो इस तरह से यानी अलग-अलग प्रकार की जीवात्माएं हैं जिसके बारे में बताया गया है शास्त्रों में कि जो है बीस लाख प्रकार के जलचर हैं और जो है इसमें सॉरी, इसमें पहला जो है वो है अस्थावरा लक्ष्य विंशति। हाँ, ये 20 लाख प्रकार के जो अस्थावर हैं यानी जो वृक्ष हैं, ये सब 20 लाख प्रकार की जीवात्माएं हैं। और जो कृमयों, कृमयों यानी कि जो रेप्टाइल्स हैं, जो जो इंसेक्ट्स हैं, वो 11 लाख प्रकार के हैं, 10 लाख प्रकार के पक्षी हैं, और जो पशु हैं वो 30 लाख प्रकार के हैं, और सबसे कम संख्या जो है वो है 4 लाख प्रकार के मनुष्य। यानी ये जो अलग-अलग प्रकार के बॉडी की बात की जा रही है, यानी वो फैसिलिटी मिलती है जीव को जिससे कि वो अपनी जो प्रोपेंसिटी है, एंजॉइंग प्रोपेंसिटी जो वो पाना चाहता है उसको अचीव कर सके। तो इस तरह से जब एक बार जीवात्मा इस भौतिक जगत में आती है तो अपनी इच्छाओं के कारण, अपने कर्मों के कारण अलग-अलग शरीरों में प्रवेश करती है और अपनी इच्छाओं को पूरा करने का प्रयास करती है, संघर्ष करती है इस भौतिक जगत में। तो अगर इस टॉपिक के बारे में हमें बहुत अच्छे से समझना है तो शास्त्रों की बात करें तो विशेष रूप से श्रीमद् भागवतम में जो third canto thirty first chapter में भगवान कपिल देव इसके विषय में बहुत ही डिटेल में बता रहे हैं। और जो हमारा प्रश्न है आज का, जो विषय है कि ये आत्मा कब शरीर प्राप्त करती है या कब शरीर में प्रवेश करती है, हाँ, तो इसके विषय में बहुत ही क्लियरली भगवान कपिल देव इसके विषय में बता रहे हैं। वो कह रहे हैं आ, कि ये कैसे प्रवेश करती है, तो इसके विषय में एक जो थर्टी फर्स्ट चैप्टर है थर्ड कैंटो का, उसके पहले ही श्लोक में बता रहे हैं आ, कि आ, कि ये जो व्यवस्था है, ये जो आत्मा का प्रवेश है, उसके विषय में पहला श्लोक है जिस जिसमें बताया गया कि आ, आ, कि ये दैवीय व्यवस्था है। दैवीय व्यवस्था से जीव जो है अपने कर्मों के अनुसार, अपनी इच्छाओं के अनुसार, दैवीय व्यवस्था के अनुसार वो एक विशेष प्रकार का शरीर प्राप्त करता है। और ये जो प्रोसेस है शरीर प्राप्त करने का, वो शुरू होता है बेसिकली जब एक स्त्री और पुरुष संपर्क में आते हैं, यानी जब जब जो है जब आपस में वो मिलते हैं, यानी जो कंसेप्शन का टाइम होता है उस समय में जो जीवात्मा है वो वीर्य के माध्यम से, जो वीर्य कण है उसके माध्यम से वो स्त्री के गर्भ में प्रवेश करता है। और जब स्त्री के गर्भ में वो जीवात्मा प्रवेश करती है तो उसके बाद वहाँ से शुरुआत होती है, यानी कि जब वो जो स्पर्म है, जो वीर्य कण है, जब वो स्त्री के जो एग है उसके संपर्क में आता है तो वहाँ से, और श्रीमद् भागवतम में बहुत ही डिटेल डिस्क्रिप्शन इसका दिया गया है कि डे वन क्या होता है, पाँचवें दिन क्या होता है, दसवें दिन क्या होता है, दो महीने में क्या चेंजेस आती हैं। तो ये जो डिस्क्रिप्शन है बहुत डिटेल में इसको हम पढ़ सकते हैं। सो, पहले दिन जब जिसकी बात करते हैं कि जो स्पर्म है, ओवम है, जब ये मिक्स होता है, मिलता है, उसके बाद पाँच दिनों के बाद पाँचवें दिन जो है एक बबल का फॉर्म लेता है। दसवें दिन में इसमें एक दूसरा फॉर्म आता है जिसमें हल्का सा एक काइंड ऑफ एक फ्लैश काइंड ऑफ आता है। और इस तरह से जो डेवलपमेंट है उसका, जो फीटस का डेवलपमेंट है, धीरे धीरे वो ग्रो करता है। और रही बात आत्मा की, जो ये लोग सोचते हैं कि पाँचवें महीने में या सातवें महीने में, तो ऐसा नहीं है। ये डे वन कंसेप्शन के साथ ही जो आत्मा है वो वीर्य कण के माध्यम से वो स्त्री के गर्भ में प्रवेश करता है। जो बॉडी का डेवलपमेंट है, जैसे कई लोग सोचते हैं कि मैटर पहले ग्रो करता है, मैटर में डेवलपमेंट अपने आप नहीं हो सकता है। जो भी डेवलपमेंट की शुरुआत होती है वो होती है जब आत्मा प्रवेश करता है गर्भ के अंदर। तो ये प्रोसेस है कि पहले आत्मा प्रवेश करती है, उसके बाद जो मैटर है वो एक्टिव होता है और उसका ग्रोथ का प्रोसेस शुरू होता है।
मैं
जो बेबी है या फीटस है वो ग्रो करता है और धीरे धीरे अलग अलग महीने में अलग अलग उसके चेंजेस आती हैं और नौ या दस महीने का जो समय होता है उसमें वो बालक के रूप में तैयार।
बहुत अच्छा। बहुत अच्छा। इ-, इस, इ-, इस पूरी, इस पूरी व्यवस्था को प्रभु जी हम और डिटेल में थोड़ा जाना चाहेंगे, अ, लेकिन, अ, मैं एक स्टेप थोड़ा पीछे लेना चाहूंगा।
हम्म। हम्म।
आपने बताया कि जैसी एक आत्मा की इच्छा होती है और उसके कर्म होते हैं, उस हिसाब से वो किसी एक शरीर में जाता है। फिर एक प्रश्न ये उठता है कि आपने बताया कि एक नर के वीर्य के थ्रू ये एक मादा के शरीर में जाता है।
हम्म। हम्म।
काफी साइंटिफिक लगता है ये प्रोसेस, ये, लेकिन ये आत्मा एक इंसान के, एक आदमी के शरीर में आया कहाँ से? उसके पहले का क्या Process है?
Yes, very nice.
आपने बताया एक और बात कि हम भगवान के साथ, भगवान से अलग होकर के एक सेल्फिश एंजॉयमेंट करना चाहते थे और इसीलिए हम, मतलब यहाँ इस जगत में आए। ये प्रोसेस क्या है? ये जो आत्मा जो इस जगत में आती है वो कितनी छोटी होती है, उसका क्या साइज होता है, वो कैसे इतने छोटे वीर्य में आ जाती है जिसे हम देख भी नहीं सकते, और इसका क्या कुछ एक प्रोसेस है जो शायद शास्त्रों में लिखा है? मैंने कहीं सुना था शायद बारिश और ये वो कुछ कनेक्शन है, उस बारे में हमें बताइए थोड़ा।
Yes. यस, यही प्रोसेस है। जैसे एक तो अभी जो मैं डिटेल आपको बता रहा हूँ जिसके विषय में कि कर्मणा दैव नेत्रेण जंतु देह उपपद्यते, ये श्लोक है श्रीमद् भागवतम का। तो ये प्रोसेस हम डिस्कस करेंगे। लेकिन अभी जो प्रश्न है कि अब जो वीर्य कण की हम बात कर रहे हैं, जिस वीर्य कण के माध्यम से आत्मा जो है वो स्त्री के गर्भ में प्रवेश करता है, तो पहले जो वीर्य कण है वहां पर आत्मा कैसे आई? तो इसके विषय में जो बताया गया है शास्त्रों के अनुसार कि पहले तो ये जो जर्नी है कि जीव जीवात्मा अपने कर्मों के अनुसार ये जो भी अलग-अलग कभी ऊंचे लोकों में कभी निम्न लोकों में अपने कर्मों के अनुसार वो संघर्ष करती है, कहीं उसको सुख मिलता है कहीं दुख मिलता है, इस तरह से। और इस यात्रा के बाद जो भी पुण्य कर्मों के अनुसार जो ऊंचे लोकों में जाता है, जब उसके वो समय पूरा हो जाता है, यानी कि वापस जब उसको रीइंकार्नेशन फिर से उसे जन्म लेना होता है, तो इसके विषय में बताया गया कि वो आत्मा किस तरह से वो यहाँ वापस आती है। तो उसके लिए बताया गया कि जैसे वर्षा है, तो वर्षा के माध्यम से आत्मा इस धरातल पर वापस आती है और वर्षा से अन्न होता है। जैसे हम भगवत गीता में भी पढ़ते हैं, अन्नाद भवंती भूतानि पर्जन्याद अन्न संभव। तो ये अन्न कैसे होता है? ये होती है वर्षा से। हाँ, तो वर्षा के माध्यम से जो जीव है, जो जीवात्मा है, वो यहाँ आती है और वही वर्षा की के कारण जो अन्न प्रकट होता है, उस अन्न को स्वीकार करने पर, उस अन्न को पाने के कारण जो आत्मा है वो हमारे यहाँ, हमारे में प्रवेश करती है और फिर वो उसी वीर्य कण के माध्यम से वो स्त्री के गर्भ में प्रवेश करती है। अब कौन सी आत्मा किसके किसके शरीर में प्रवेश करेगी या किसके माध्यम से, किस परिवार में या किस परिस्थिति में उसका जन्म होगा, ये सब कुछ निर्भर करता है कर्म के सिद्धांत पर। ऐसा नहीं है कि बाई चांस या कोई भी आत्मा कहीं भी प्रवेश कर जाएगी, ऐसा नहीं है। हाँ, तो इसका जो निर्धारण है वही हाँ कि डिवाइन अरेंजमेंट, जो दैवीय यानी कि जो सुपर सोल जो भगवान की अध्यक्षता में प्रकृति कार्य करती है और वो देखती है हमारे कर्मों का लेखा जोखा, हमारे कर्मों का सारा हिसाब, कि उसके अनुसार हमें एक विशेष प्रकार का परिवार या माता पिता मिलते हैं और एक विशेष प्रकार की परिस्थिति में हमारा जन्म होता है। तो इस तरह से वर्षा के माध्यम से अन्न और अन्न के माध्यम से वो जीवात्मा पुरुष के शरीर में प्रवेश करती है और उसके वीर्य कण के माध्यम से वो स्त्री के गर्भ में प्रवेश करती है।
बिल्कुल, बिल्कुल, काफ़ी क्लियर हो गया प्रभु जी। ये वर्षा और वर्षा के माध्यम से कैसे एक आत्मा आती है और पहले मिट्टी में जाती है, फिर मिट्टी से अन्न में जाती है, फिर उस अन्न को कोई पुरुष खाता है, फिर पुरुष के वीर्य से वो माता के शरीर में जाती है। तो माता के शरीर से फिर इस आत्मा की जर्नी उसके गर्भ तक रहती है और गर्भ में जाने के बाद आ, मैं इसको थोड़ा डिटेल में जाना चाहूँगा। आत्मा वहाँ पहले ही पहुँच चुकी होती है और तब उसका शरीर निर्माण शुरू होता है।
हम्म,
ऐसा नहीं है जैसा कि हमारा मेडिकल साइंस कुछ समय तक कंफ्यूजन में था कि शरीर आ चुका है, लंप ऑफ फ्लेश आ चुका है, एक एक मांस का टुकड़ा आ चुका है, तब आत्मा बाद में आ रही है। ऐसा नहीं है, पहले आत्मा आती है।
ये बिल्कुल गलत यस, क्योंकि मैटर अपने आप एक्टिव नहीं होता है। हाँ, जो भी मैटर है, जो भी मटेरियल एलिमेंट्स हैं, उसमें एक्शन तब तक नहीं आता है जब तक उसका संपर्क जीव के साथ नहीं होता है।
हम्म,
तो आत्मा पहले प्रवेश करती है और उसके बाद आ, उसमें एक्टिविटीज़ होती हैं, जो एलिमेंट्स हैं, मटेरियल एलिमेंट्स हैं, उसमें एक्शन शुरू होता है और फिर वो एक एक दिन या महीनों में जैसे उसके अंदर डेवलपमेंट होता है।
वाह,
तो बिना सोल के कोई भी डेवलपमेंट नहीं है उसमें।
नहीं हो सकता। बिल्कुल, बिल्कुल। ये बात तो एकदम क्लियर होगी प्रभु जी, लेकिन अब एक कंफ्यूजन आता है कि आत्मा और परमात्मा, यानी भगवान जो परमात्मा के रूप में है, क्या वो भी हर किसी के हृदय में है?
हम्म।
कुछ वो भी रिलेशनशिप शायद शास्त्रों में लिखा है। तो आपने बताया आत्मा के बिना वहां पहुंचे शरीर एक्टिवेट नहीं होता है, इसमें परमात्मा का फिर क्या रोल है?
हम्म। यस, परमात्मा हमेशा जीव के साथ, जो परमात्मा का संबंध है कि परमात्मा हमेशा साथ में है। हम्म? और इसमें जो परमात्मा का जो रोल है, जैसा मैंने बताया कि कर्मणा दैव नेत्रेण जंतु देह उपपद्यते। हम्म? तो इसमें जो डिवाइन अरेंजमेंट या जो परमात्मा की हम बात कर रहे हैं, क्योंकि परमात्मा हमारे सारे कर्मों का जो लेखा जोखा है या जो ही is an observer, वो सब ऑब्जर्व करते हैं हमारी डिज़ायर्स क्या हैं, हमने क्या कर्म किए हैं, और उन्हीं कर्मों के कारण, उन्हीं इच्छाओं के कारण हाँ, हमें नेक्स्ट बॉडी, हमारा जो भी अकाउंट है पहले का, उसके अकॉर्डिंग वो डिसाइड किया जाता है कि कौन सा बॉडी हमें मिलना है, किस प्रकार की परिस्थिति मिलनी है। तो परमात्मा जो है वो सैंक्शनिंग अथॉरिटी है, ऑब्जर्वर और सैंक्शनिंग अथॉरिटी। वो ऑब्जर्व करते हैं हमारी एक्टिविटीज़ को, हमारी डिज़ायर्स को, और उसी उसी डिटेल या वही जो हमारे प्रीवियस अकाउंट्स हैं, सारी एक्टिविटीज़ है, उसके बेसिस पर वो प्रकृति को ये आदेश देते हैं। प्रकृति उनकी गाइडेंस में या उनकी डायरेक्शन में काम करती है। तो प्रकृति उसी के अकॉर्डिंग हमें फैसिलिटेट करती है। तो जो परमात्मा का रोल है वो है ऑब्जर्विंग एंड सैंक्शनिंग। प्रकृति उसको फैसिलिटेट करती है, वो भी परमात्मा के ऑर्डर पे। हम्म, तो परमात्मा हमेशा हमारी एक्टिविटीज़ को, हमारे थॉट्स को ऑब्जर्व करते हैं, डिज़ायर्स को ऑब्जर्व करते हैं।
तो आपने एक बात और बताई प्रभु जी कि परमात्मा हमेशा आत्मा के संग रहते हैं, तो वो जब इंटर करते हैं तब शरीर, आत्मा और परमात्मा जब एक साथ इंटर करते हैं तो शरीर एक्टिवेट होना शुरू हो जाता है, फिर उस पर फ्लैश आना और ये सब शुरू होता है।
हम्म। यस।
आगे बढ़ते हैं, ये काफी क्लियर हुआ। ये सबसे बड़ा कंफ्यूजन जो साइंस ने हमें अच्छे से समझाया नहीं है, ये बहुत बड़ी चीज है जो क्लियर हुई। I am sure दर्शकों को भी, हम में से कई दर्शकों के लिए ये बड़ा आई ओपनर होगा कि शरीर पहले लंप ऑफ फ्लेश नहीं पहुंचता और तब आत्मा आती है, ऐसा नहीं है। पहला अराइवल आत्मा और परमात्मा का साथ में, तब उस पर लंप ऑफ फ्लेश बनना शुरू होता है जो कि माता के शरीर से आता है। अब अगला प्रश्न ये उठता है प्रभु जी कि क्या एक आत्मा अपने पेरेंट्स को चुन सकती है?
यस, uh, जैसा अभी बताया गया कि यस।
इस, इस माफी माफी चाहूंगा प्रभु जी, मैं दो कनेक्शन है इस प्रश्न के, मैं सेकंड क्वेश्चन पे थोड़ा बाद में आऊंगा कि क्या एक आत्मा अपने पेरेंट्स को चुन सकती है, ये पहला पार्ट था।
हम्म। हम्म। हम्म।
दूसरा पार्ट है, क्या पेरेंट्स किसी स्पेसिफिक आत्मा को चुन सकते हैं कि मुझे ऐसा एक आत्मा चाहिए जो बहुत ही गुणी हो, बहुत ही अ, पढ़ाई में तेज हो, स-, अलग-अलग गुणों के हिसाब से क्या वो प्लान कर सकते हैं? लेकिन मैं उस प्रश्न पे बाद में आऊंगा। पहला प्रश्न है, क्या आत्मा जो किसी गर्भ में आने वाली है वो अपने पेरेंट्स को, अपने माता-पिता को, अपने परिवार को चुन सकती है?
यहाँ पर इसी साइंस को हमें समझने की ज़रूरत है कि जैसे अभी हमने बताया कि <clears throat> जो माता-पिता हमें मिलते हैं, जो परिस्थिति में हमारा जन्म होता है, उसके पीछे हमारे जो हमारा जो कर्म का सिद्धांत है वो काम करता है। हमने इसके पहले कैसा कर्म किया है, हमारी इच्छाएं कैसी रही हैं, उसी के अनुसार प्रकृति हमें एक शरीर देती है, उसी प्रकार का हमें एक शरीर मिलता है। तो वो ये कर्मों के सिद्धांत पर आधारित है। अगर हमारे अच्छे कर्म हैं, जैसे भगवत गीता में भगवान श्री कृष्ण इस बात को बता रहे हैं कि यदि कोई व्यक्ति भक्ति में जीवन जीता है या जो शास्त्रों में नियम दिए गए हैं उन नियमों के अनुसार जीवन जीता है, तो ऐसे लोगों को कैसा जीवन मिलता है। तो हमारे शास्त्रों में ये सारी बातें दी गई हैं कि पुण्य कर्म करेंगे तो उसका फल क्या होगा, हाँ, ऊंचे लोकों में जाएंगे, सुख भोगेंगे। लेकिन अगर कोई व्यक्ति पाप कर्म करता है तो पाप कर्मों के कारण उसे नारकीय जीवन मिलता है, नरकों में जाना होता है, तरह तरह की यातनाएं सहनी पड़ती हैं। तो ये बहुत ही क्लियर है। और साथ ही साथ जैसे कोई भक्ति का जीवन जी रहा है, हाँ, और उसमें भगवान बता रहे हैं कि जब कोई इस मार्ग पे चलता है, भक्ति के मार्ग पे, तो कह रहे हैं कि प्राप्य पुण्य कृताम लोकाम उषित्वा शाश्वती समा। क्या होता है, पहला रिजल्ट क्या होता है कि वो व्यक्ति ऊंचे लोकों में जाता है, वहां सुख भोगता है, और उसके बाद जब उसका वो पुण्य का जो सारा क्रेडिट है जब वो समाप्त हो जाता है, जब वो सुख भोग लेता है, तो फिर वापस आता है। और जब वापस आता है तो किस प्रकार के परिवार में आता है, वो कह रहे हैं शुचिनाम श्रीमताम गेहे योग भ्रष्टो अभिजायते। ये उन लोगों के लिए है योगी जो कि आध्यात्मिक जीवन का पालन कर रहे हैं, आध्यात्मिक नियमों का पालन कर रहे हैं। तो उनके केस में ऐसा होता है कि अगर किसी कारण अपनी इस स्पिरिचुअल जर्नी को वो कंप्लीट नहीं भी कर पाए और फिर भी असफलता नहीं है, वो ऊंचे लोकों में जाते हैं, सुख भोगते हैं और वापस जब धरती पर फिर से जन्म लेते हैं तो उनका दो प्रकार के परिवारों में जन्म होता है। एक सुचिनाम यानी कि जो पायस फैमिली है, डिवोटी फैमिली है, ऐसे परिवारों में उनका जन्म होता है। और दूसरा श्रीमताम, श्रीमताम यानी कि धनी परिवारों में उनका जन्म होता है। तो अगर हम इस प्रिंसिपल को जानते हैं और अगर हम उस नियम का पालन करेंगे, यानी कि भक्ति में जीवन या भगवान की जो शिक्षाएं हैं उनके अनुसार जीवन यापन करेंगे, तो निश्चित रूप से अगर हमें अगला जीवन मिलता है तो वो जीवन या तो धनी परिवार में होगा या पुण्य ऐसे परिवार में, पायस फैमिली में होगा।
अमेजिंग, अमेजिंग।
ये इसलिए
मैं तो मुझे बहुत मतलब it was really goose bump moment for me. मैं दर्शकों आप लोग को भी बहुत मजा आया होगा। हम सबने सुना है कि जब हम अच्छे कर्म करेंगे तो स्वर्ग मिलेगा, बुरे कर्म करेंगे तो नर्क मिलेगा, लेकिन कुछ कुछ उससे भी ऊंचा है, वो है कि अगर हम भक्ति मार्ग में अपना जीवन जिए तो हमें न ही सिर्फ उस सुख की प्राप्ति होगी, वापस आने के बाद भी ऐसा परिवार मिल रहा है जो कि या तो किसी भक्त का परिवार है या फिर मटेरियली उसके पास सारे ऐसे बहुत ही ऑपुलेंट किसी परिवार में हम जा रहे हैं। कितनी बड़ी बात है।
तो हर मामले में देखा जाए तो भक्ति मार्ग ही सबसे सफल और सबसे सक्सेसफुल मार्ग मुझे लग रहा है। क्या कहेंगे प्रभु जी?
यस प्रभु।
<laughs>
इनफैक्ट क्योंकि जैसे हम आत्मा की जर्नी की बात कर रहे हैं तो first of all of course बहुत सारे लोग हैं जिनको आत्मा के विषय में जानकारी ही नहीं है, वो अपने आप को शरीर मानकर जीवन जीते हैं। तो भगवत गीता के माध्यम से हमें यही समझ आता है, यही शिक्षा मिलती है कि पहले हम अपनी रियल आइडेंटिटी को समझें। ये जो जर्नी है वो शरीर की जर्नी नहीं है, वो आत्मा की जर्नी है। आत्मा अपने कर्मों के अनुसार एक शरीर से दूसरे शरीर में प्रवेश कर रही है। और इस तरह से जब तक वो भौतिक शरीर में है तो इस भौतिक संसार में, भौतिक शरीर में रहते हुए उसको संघर्ष करना पड़ता है। अलग अलग प्रकार के कष्ट उसके जीवन में आते हैं, लेकिन जीवात्मा कष्ट चाहती नहीं है। अल्टीमेटली वो भगवान से दूर इसलिए हुई थी कि वो एंजॉय करना चाहती थी, लेकिन वो एंजॉयमेंट कहाँ पर है उसको इस बात का पता नहीं है। उसको लगता है कि इस मटेरियल वर्ल्ड में तरह तरह से वो जो भी डिफरेंट, कभी नेम, फेम, पोजीशन, मनी या जो भी सेंस ग्रेटिफिकेशन, उससे वो एंजॉय कर सकती है। लेकिन जो रियलिटी है, जो स्क्रिप्चर्स हमें बता रहे हैं कि इस तरह से जीवात्मा कभी भी संतुष्ट हो नहीं सकती है जब तक वो अपने उस सोर्स के साथ कनेक्ट नहीं होगी जिसका अंश है वो आत्मा भगवान का अंश है। जब तक अपने उस सोर्स के साथ कनेक्ट नहीं होगी जीवात्मा कभी भी खुश नहीं रह सकती है। और इसीलिए शास्त्रों में सारा प्रोसेस ही दिया गया है कि कैसे, ठीक है गलती हुई, हम इस हम भगवान को भूलकर इस भौतिक संसार में आ चुके हैं, यहाँ संघर्ष कर रहे हैं, प्रयास कर रहे हैं, फिर भी हम वो सुख का अनुभव, वो जो ब्लिस है उसको एक्सपीरियंस नहीं कर पा रहे हैं। बट समहाउ ये स्क्रिप्चर्स हमें यही बताते हैं कि कैसे हम उस सुख का अनुभव कर सकते हैं, कैसे हम वापस अपने उस कॉन्शियसनेस को या उस रिलेशन को इस्टेब्लिश कर सकते हैं। तो ये पूरा प्रोसेस, ये यही जर्नी है, स्पिरिचुअल इवोल्यूशन की जर्नी। तो जब हम ये समझ लेंगे कि मैं शरीर नहीं हूँ, आत्मा हूँ, भगवान का अंश हूँ, अब भगवान के साथ मेरा संबंध है, तो भगवान के उस साथ उस संबंध को रीस्टैब्लिश करने का प्रोसेस क्या है, यही सारा प्रोसेस भगवत गीता और शास्त्रों में दिया गया है कि कैसे हम रीस्टैब्लिश करें।
वाह!
क्योंकि जब उस कनेक्टिविटी को इस्टेब्लिश कर लेंगे तो ऑटोमेटिकली हमारी लाइफ में जो सुख है, जो ब्लिस है, वो ऑटोमेटिकली हमें मिल जाएगा। न सिर्फ सुख मिलेगा बल्कि जो आत्मा की जो जर्नी है उसका जो फाइनल डेस्टिनेशन है, उस डेस्टिनेशन को भी हम अचीव करते हैं इस जीवन के बाद।
वाह! अमेज़िंग, मज़ा आ गया। <laughs> बहुत अच्छा लगा प्रभु जी और बहुत बड़ी बात पता चली क्योंकि हम सब तो सिर्फ इसी उधेड़बुन में फँसे थे। हम में से कई लोगों का ज्ञान वो मूवीज़ और आजकल की मूवीज़ और यहीं तक सीमित है। शास्त्रों की गहराई में हम जाके समझते नहीं हैं। आप अच्छे कर्म करो तो स्वर्ग जाओगे, बुरे कर्म करो नर्क जाओगे, ये चीज़ तो बच्चे-बच्चों को पता है। लेकिन कुछ ऐसा भी पाथ है जो हमें इस भगवत धाम से परे ले जा सकता है।
यस,
उस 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 पाथ पर जाने के बाद स्वर्ग जाना और किसी अच्छे परिवार में जाना, धनी परिवार में जाना तो बहुत ही निम्नतम स्तर का आउट प्रोडक्ट है। <laughs>
और वो रिस्की भी है क्योंकि स्वर्ग जाना, ऊंचे लोकों में जाना, क्योंकि वो परमानेंट नहीं है। सबसे बड़ी बात तो ये है कि इतनी मेहनत और अगर आप जो है ऊंचे लोकों में जाते भी हैं तो वो परमानेंट नहीं है, वो टेम्पररी है। जब तक आपके पास वो क्रेडिट है, पुण्य कर्म के जो क्रेडिट आपको मिले हुए हैं, जब तक वो है तब तक आप उसको एंजॉय करते हैं। हाँ, लेकिन उसके समाप्त होते ही फिर से आपको इसी मृत्युलोक में या इसी जो है अर्थली प्लैनेट्स में आना पड़ता है, तो वो रिस्की है। लेकिन अगर हम भगवान के द्वारा जो बताया गया रास्ता है, अगर उसके अनुसार जीवन जीते हैं तो इस जीवन में भी सुखमय शांतिमय जीवन हम जी सकते हैं। और इस जीवन के बाद जो हमारा वास्तविक स्थान है, जो आध्यात्मिक जगत है, हमें वो प्राप्त होता है, जो कि इटर्नल है, शाश्वत है। तो इस डिफरेंस को भी समझना ज़रूरी है कि हम किसके लिए प्रयास कर रहे हैं। मेहनत ज़्यादा करेंगे लेकिन टेम्पररी चीज़ें अगर हम पा रहे हैं, लेकिन अगर हम थोड़ा सा, हाँ, बड़े कम प्रयास के साथ अगर हमें कोई ऐसा स्थान, कोई ऐसी खुशी मिल रही है जो परमानेंट है, तो वो ज़्यादा बुद्धिमानी का काम है।
बिल्कुल, बिल्कुल।
तो हमें भगवत गीता पढ़कर इन बातों को समझने की आवश्यकता है लोगों को।
बिल्कुल। एक चीज तो क्लियर हो गया कि ये सारे ज्ञान शास्त्रों में है और हमें ऐसे-ऐसे प्लेटफॉर्म्स में आना चाहिए। मैं दर्शकों से फिर से एक बार विनती करूंगा कि आज के शो में बहुत कुछ सीखने को मिल रहा है। आप भी अपने दोस्तों, मित्रों सबको इनवाइट कीजिए, हर किसी को आज का शे-, लिंक शेयर कीजिए, वो वे सब भी आएंगे और अपने प्रश्नों को भी पूछ पाएंगे। हम सबके अंदर बहुत सारे ऐसे प्रश्न हैं और ऐसे डाउट्स हैं जो हम इधर-उधर से सुन करके, कभी व्हाट्सएप मैसेज, कभी इंस्टाग्राम, इन सब मैसेजेस से हम ज्ञान लेते हैं जो कि बहुत ही अधूरा और बहुत ही शैलो होता है। शास्त्रों की गहराइयों में ऐसे कोई महान भक्त हमारे सामने आते हैं तो उनके थ्रू हमें शास्त्रों से पता चलता है कि शास्त्रों में कितनी गहराई है और वास्तविकता है। आगे बढ़ते हैं प्रभु जी। अ, अगला प्रश्न ये उठता है कि आत्मा जब एक शरीर को छोड़ती है और दूसरे शरीर में जाने वाली होती है, तो उस दौरान आत्मा कहाँ जाती है, कितना वक्त लगता है, इस बारे में भी हमें थोड़ा बताइए।
यस, सो जब व्यक्ति की मृत्यु होती है, यानी ये शरीर जब समाप्त हो जाता है, तो जैसा गरुड़ पुराण पुराण में इसका वर्णन आता है कि जो आत्मा है वो आत्मा शरीर को छोड़ने के बाद लगभग बारह दिनों तक वो उसी घर में, उसी स्थान में रहती है जहाँ पे वो रही है। इस बात को समझने से पहले एक बात और समझते हैं। जैसे हमें ये पता होना चाहिए कि हमारा ये जो शरीर है वो एक शरीर नहीं है, बल्कि दो प्रकार के शरीर हैं जो भगवत गीता में हमें पता चलता है। तो एक है जो सूक्ष्म शरीर है, एक स्थूल शरीर है, gross body and subtle body. तो ग्रॉस बॉडी यानी ये जो भूमि, अग्नि, जल, वायु, अग्नि, आकाश का बना हुआ, ये जो पंच तत्व का बना हुआ शरीर है जिसको हम देख पाते हैं, तो ये स्थूल शरीर है, ग्रॉस बॉडी। और एक है सटल बॉडी जो मन, बुद्धि और मिथ्या अहंकार का बना होता है।
तो जब मृत्यु होती है तो सबसे पहले ये जो स्थूल बॉडी है, ग्रॉस बॉडी है, ये डेड हो जाता है, यानी इसका अंत हो जाता है। और लेकिन आत्मा अभी भी एक शरीर के साथ होती है और वो है सूक्ष्म शरीर, मन, बुद्धि और मिथ्या अहंकार का बना हुआ शरीर। तो शरीर आत्मा के साथ हमेशा एक है, सूक्ष्म शरीर है, ये भी एक मटेरियल बॉडी है लेकिन सटल है। इस बॉडी के साथ
तो, तो प्रभु जी मैं थोड़ा रिवाइज करूंगा क्योंकि शायद दर्शकों के लिए मुश्किल भी हो।
okay,
एक है ग्रॉस बॉडी, जैसा कि आपने बताया ये पंच महाभूत से बना हुआ, earth, water, fire, air, ether से बना हुआ, और उसके अंदर है एक सूक्ष्म शरीर, अ सटल बॉडी, जो शायद दिखता नहीं है इतनी आसानी से, जो कि मन, बुद्धि और अहंकार से बना है।
yes, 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 yes,
अब ज- जब इंसान की मृत्यु होती है तो ये जो बाहर का शरीर है ये मृत हो जाता है। शायद अ, ये उस प्रकार से कि बाहर का शरीर एक शर्ट के शर्ट से कंपेयर कर सकते हैं और अंदर का शरीर एक वेस्ट जो हमने अंदर पहना है उससे कंपेयर कर सकते हैं।
hmm, yes, yes,
तो वो अंदर का शरीर जो सूक्ष्म शरीर है, आत्मा को लेके बाहर निकल जाता है, इसका मतलब।
ये वो शरीर आत्मा के साथ है अभी भी, हुँ?
अच्छा, ओहो।
उस शरीर, क्योंकि जो ये जो सूक्ष्म शरीर है उसमें जो मन है, बुद्धि है, क्योंकि हमारे सारे प्रीवियस जो कर्माज हैं उन कर्मों का जो इम्प्रेशन है वो हमारे मन, बुद्धि और जो मिथ्या अहंकार, प्रकृति उसी के अनुसार उसको नेक्स्ट बॉडी में लेकर जाती है, क्योंकि उसकी जो डिज़ायर्स हैं, उसके जो कार्मिक अकाउंट्स हैं, वो सारा हिसाब किताब हमें वहाँ से एक मिलता है एक तरह से। सो, उन्हीं इम्प्रेशंस को देखते हुए या उसके अकॉर्डिंग ही उसको नेक्स्ट बॉडी में जाना होता है।
हाँ।
बट यहाँ पर एक पॉइंट जो हम समझने की कोशिश कर रहे हैं कि यस, सूक्ष्म शरीर के साथ जो आत्मा है अभी भी है। अब उसकी आगे की जर्नी कैसी होती है, जैस-, जैसा मैंने बताया कि गरुड़ पुराण के अनुसार देखें अगर, तो मृत्यु के बाद बारह दिनों तक वो आत्मा अभी भी उसी स्थान के आसपास रहती है, यानी कि घर के आसपास। और इसीलिए देखा जाता है हमारे वैदिक शास्त्रों में कुछ ऐसे क्रिया हैं, कुछ ऐसे कर्म हैं, कुछ ऐसे रिचुअल्स जिसको फॉलो किया जाता है। हाँ, तेर जो तेरहवीं का एक जो प्रोसेस है, उस पर्टिकुलर पीरियड में पिंडदान, तर्पण और ये सब सारे कार्य किए जाते हैं जिससे कि जो आत्मा है उसको मुक्ति प्राप्त हो, उसकी आगे की जो गति है वो अच्छी हो।
हम्म, हम्म, हम्म।
अब हालांकि ये हम्म,
मैं प्रभु जी इस दौरान मैं दर्शकों को भी बताना चाहूंगा कि ये जो काल चल रहा है ये अभी पितृ पक्ष का काल चल रहा है, जिस दौरान हम अपने एंसेस्टर्स को, पितरों को याद करते हैं।
यस,
और आप Hare Krsna TV की तरफ से भी अपने पितरों के प्रति प्रार्थना करवा सकते हैं और ये सब करवा सकते हैं। लेकिन इस साइंस को समझना कितना इम्पोर्टेंट था जो आपने बताया कि कैसे आत्मा निकलती है और वो बारह दिन घर में ही अपने परिजनों के आसपास रहती है। इसके बारे में थोड़ा और डिटेल्स प्रभु जी, और फिर हम आगे बढ़ते हैं कि कैसे वो अगले शरीर में जाती है।
तो ये जो बारह दिन का समय है, जैसे मैंने बताया कि आत्मा अभी भी परिजनों के साथ या परिवार के या घर के आसपास होती है।
तो जो बाकी के प्रोसेस हैं, जो प्यूरिफिकेटरी प्रोसेस, जो पिंडदान की क्रिया है, तर्पण की क्रिया है, इससे जो है आत्मा को मुक्ति मिलती है, वो आगे की ओर। तो आगे की जो गति होती है, अगेन यहाँ पर जो कर्म का सिद्धांत है वही लागू होता है।
हम्म।
तो आत्मा को तुरंत शरीर नहीं मिल जाता है, मतलब जो ग्रॉस बॉडी है वो तुरंत नहीं मिलता है। अब यहाँ से जब मृत्यु हो गई, सूक्ष्म शरीर के साथ वो आत्मा है। अब यहाँ से उसके कर्मों के अनुसार, उसके जो भी कर्म रहे हैं, पुण्य कर्म रहे हैं तो उसके लिए उसको ऊंचे लोकों में जाकर सुख भोगने का सौभाग्य मिलता है, और अगर उसके पाप कर्मों का लेखा जोखा जो भी रहा है तो पाप कर्मों के कारण उसको अलग-अलग नरकों में जाना पड़ता है। अलग-अलग नरकों का मतलब कि जैसे शास्त्रों में बताया गया अट्ठाईस प्रकार के नरक हैं, तो व्यक्ति जिस जिन जिन प्रकार के पाप कर्मों को करता है उसके अनुसार अलग-अलग प्रकार के नरक हैं जहां उसको यातनाएं दी जाती हैं, उसको कष्ट भोगना पड़ता है।
ओह!
तो ये जो पाप और पुण्य का हिसाब है वो उसके लिए, हाँ, तो आगे बढ़ता है, और उसके लिए एक और विशेष प्रकार का शरीर उसको दिया जाता है। जैसे यातना सहन करने के लिए यमलोक में जब वो लेकर जाया जाता है उसको, यमलोक की जर्नी जो है, तो यमलोक में जाने पे उसको यातना शरीर दी जाती है। उस यातना शरीर में रहते हुए वो अलग-अलग प्रकार के कष्टों को भोगता है, कष्ट पाता है। तो इस तरह से जब ये कष्टों की जर्नी पूरी हो जाती है तो पुण्य कर्मों का जो हिसाब है उसके कारण वो ऊंचे लोकों में जाता है, वहाँ पर सुख भोगता है। और जैसा मैंने शुरू में बताया कि जब वो सुख का जो हिसाब किताब है वो पूरा हो जाता है तो आत्मा वापस फिर से एक नए शरीर को प्राप्त करने के लिए वापस आती है, और फिर वही साइकिल शुरू होता है। हाँ, कर्मणा दैव नेत्रेण जंतु देह उपपद्यते। तो फिर से जो जीव है उसको एक शरीर प्राप्त होता है।
वाह!
लेकिन ये जो मनुष्य शरीर की जब हम जिसकी बात कर रहे हैं, ये जो प्रोसेस हम बात, बा, बात कर रहे हैं कि मनुष्य शरीर, हालांकि प्रोसेस हर जीव में वही है लगभग लगभग, लेकिन विशेष रूप से जो श्रीमद् भागवतम में डिस्क्रिप्शन है इसका कि मनुष्य शरीर, लेकिन इस मनुष्य शरीर को पाने से पहले अपने कर्मों के अनुसार उसको अनेकों प्रकार की जो दूसरी जीव हैं, जैसे मैंने बताया जलजा नवलक्षाणी स्थावरा लक्ष विंशति, तो ये चौरासी लाख प्रकार की योनियों से गुजरना, अनेकों प्रकार के शरीरों से गुजर कर, और तब ये मनुष्य जीवन मिलता है। तो शास्त्रों में मनुष्य जीवन को बहुत ही विशेष महत्व दिया गया है। हाँ, सुदुर्लभम कहा गया है इसको। ये बहुत ही रेयर अपॉर्चुनिटी है, और हमने देखा है नंबर्स भी बड़े कम है। बाकी पशु पक्षियों की संख्या देखें तो आ, आ, उनकी संख्या कहीं ज़्यादा है। हाँ, लेकिन मनुष्य जो है बहुत ही स्पेशल है, और इस बॉडी में वो फैसिलिटीज़ हमें मिलती हैं, वो इंटेलिजेंस हमें मिलता है जब हम अपने इस साइकिल को, ये जो बर्थ एंड डेथ का जो साइकिल है, इस साइकिल को ब्रेक करके वापस हम स्पिरिचुअल किंगडम में प्रवेश कर सकते हैं या अपने उस आध्यात्मिक जगत में जा सकते हैं जहाँ पर बर्थ, डेथ, ओल्ड एज, डिजीज, ये सारी प्रॉब्लम्स नहीं है। लेकिन जब तक हम इस गोल को नहीं समझेंगे, इसके लिए प्रयास नहीं करेंगे, तो हम इसी मटेरियल वर्ल्ड में कभी ऊंचे लोकों में, कभी निम्न लोकों में, हम इस साइकिल से birth, death, old age, disease के साइकिल से चलते रहेंगे और ये जर्नी कभी फिनिश नहीं होगी।
वाह! मैं एक चीज अपने हृदय से बताना चाहूंगा प्रभु जी कि ये जो ज्ञान हमें आपने बताया अभी शास्त्रों के हिसाब से, मुझे ऐसा लगता है कि ये इतना महत्वपूर्ण ज्ञान है कि इसे स्कूल्स और कॉलेजेस में सिखाना चाहिए। नहीं तो आज भी लोग वही अ, पढ़ते आ रहे हैं कि हम डार्विन के बंदरों की औलाद हैं और वो बंदर <laughs> बड़े होकर के वनमानुष बने और फिर उससे इंसान आए। <laughs> यहाँ आत्मा कितनी बड़ी जर्नी से आ रहा है और हम ममे वांशो जीव लोके, आपने बताया हम भगवान के अंश हैं और कैसे हम अपने सेल्फिशनेस के कारण यहाँ आए, वो पूरी जर्नी कैसे वो आत्मा एक शरीर से दूसरे शरीर में जाती है, एक लोक से दूसरे लोक में जाती है और कितने सारे डायनामिक्स हैं यहाँ। इन सब ज्ञान को स्कूल्स और कॉलेजेस में सिखाना चाहिए। I am sure हमारे दर्शक भी इस चीज से बिल्कुल you know रजामंदी देंगे कि ये ऐसा ज्ञान है जो सिर्फ हम सब के लिए नहीं है। I am sure आज के शो में अगर मैं देख रहा हूँ लाइव ऑलमोस्ट 315, 316 अ, दर्शक हैं, हैं हमारे साथ। ज्यादातर सब लोग, most of them must be adult, बहुत कम ही बच्चे होंगे शायद यहाँ। लेकिन मुझे लगता है आज का शो तो ऐसा था कि हर बच्चों को भी दिखाना चाहिए था, क्योंकि इस शो में ऐसा ज्ञान दिया जा रहा है जो हमें वास्तविकता में बता रहा है कि हमारा ओरिजिन क्या है। हम बंदर से नहीं आए हैं, <laughs> हम भगवान से आए हैं। बहुत बड़ी बात है।
भगवान के अंश हैं। बहुत ही महत्वपूर्ण शिक्षा है। ऑफ कोर्स ये स्कूल कॉलेजेस बहुत ज़रूरत है इस एजुकेशन का जो बेनिफिट है न, एक तो जो लोगों की ये, ये आज मॉडर्न एजुकेशन या जो माइंडसेट है लोगों का कि one life just do it, हाँ, और उसके कारण उनको लगता है कि बस एक लाइफ है, हाँ, जी लो, जो करना है कर लो, और उसके कारण ज़्यादातर लोग गलत रास्ते पर जाते हैं और उनको नहीं पता है, उनको लगता है कि वही तरीका एंजॉय करने का तरीका है, और उसके कारण वो अपनी इस वैल्यूएबल ह्यूमन लाइफ को स्पॉइल कर रहे हैं, राइट। उनको पता नहीं है कि ये ह्यूमन लाइफ कितना वैल्यूएबल है, ये सारी प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने की एक अपॉर्चुनिटी है, लेकिन इस बात का नॉलेज न होने से जस्ट वो बैड हैबिट्स और बैड एक्टिविटीज़, बैड डिज़ायर्स, उसमें अपनी लाइफ को स्पॉइल कर रहे हैं। सो इस एजुकेशन की बहुत ज़रूरत है। समाज में सारी प्रॉब्लम जो आज है उसका रीज़न भी यही है। हाँ, भगवत गीता ये बात हमें बताती है कि हमारे जीवन में, समाज में जो भी समस्या है उसका मूल कारण यही है कि हम अपनी रियल आइडेंटिटी को भूल चुके हैं, अपने ट्रू सेल्फ को हम भूल चुके हैं। इसीलिए हमें ये नहीं पता है कि हमारा ट्रू सेल्फ इंटरेस्ट क्या है। प्रभुपाद कहते हैं कि हमारे लिए वास्तव में क्या सही है, इस बात का हमें ज्ञान ही नहीं, क्योंकि हम अपने आप को ही नहीं जानते। तो इस शिक्षा, ये फाउंडेशन है, इसको किंग ऑफ नॉलेज कहा गया है, ये हमारे एजुकेशन का फाउंडेशन है। अगर ये नॉलेज है, इसके बेसिस पर हम एक अच्छी लाइफ जी सकते हैं। हाँ, but unfortunately this is not there.
बिल्कुल, बिल्कुल। बिल्कुल। और आपने एक बहुत बड़ी बात बताई प्रभु जी कि अगर कोई भक्ति के पथ पे चल रहा है तो उस पथ पे चलते हुए भी वो इंसान स-, वास्तविकता में खुश रह सकता है। जो हम बाकी तरीके सेल्फिशली कोशिश कर रहे हैं खुश रहने का, अल्टीमेटली वो दुख के तरफ ही ले जाते हैं। लेकिन इस भक्ति पथ पे जो सुख है वो शायद कहीं और नहीं है, आप जैसे भक्तों को देख के लगता है।
Yes.
<laughs>
That is true. In fact भगवान ने बहुत क्लियरली इस बात को, ये ही संस्पर्शजा भोगा दुख योनया एवते। सेंस ग्रेटिफिकेशन जो कि पूरा मटेरियल एजुकेशन, जो बाहरी जिनको स्पिरिचुअल अंडरस्टैंडिंग नहीं है, वो पूरा एजुकेशन वो यही सिखा रहा है कि अगर आप एंजॉय करना चाहते हैं लाइफ को, तो जितना ज़्यादा आप सेंस ग्रेटिफिकेशन करेंगे आपकी लाइफ में उतनी ही खुशी होगी, उतना ही एंजॉयमेंट होगा। बट भगवत गीता जस्ट इसके अपोजिट, भगवत गीता में भगवान श्री कृष्ण कह रहे हैं कि ये जो सेंस ग्रेटिफिकेशन है, हाँ, ये जो, आ, ये जो है सोर्स ऑफ सफरिंग है, सारी प्रॉब्लम्स की शुरुआत यहाँ से होती है। इस सटल साइंस को समझने के लिए आपको टाइम देने की जरूरत है, समझने की जरूरत है, बट ये सेंस ऑफ, ये सोर्स ऑफ एंजॉयमेंट नहीं है, सोर्स ऑफ सफरिंग है। हम कॉमन सेंस भी अगर है हमारे पास तो हम देख सकते हैं कि जो लोग जितना ज़्यादा सेंस एंजॉयमेंट कर रहे हैं, आर दे रियली हैप्पी? उनकी लाइफ में स्ट्रेस, एंजाइटी, डिप्रेशन उतना ही ज़्यादा है। यस, और हो सकता है कि अगर सेंस ग्रेटिफिकेशन में थोड़ी सी खुशी मिल रही है, बट उस थोड़ी सी खुशी के लिए जो पे करना पड़ रहा है, जो प्राइस पे करना पड़ रहा है, वो बहुत ही ज़्यादा, बहुत ही ज़्यादा है। एक ह्यूमन लाइफ जिस पर्पस के लिए मिला है, उस हायर पर्पस को हम खो रहे हैं और सिर्फ सेंस ग्रेटिफिकेशन के लिए। ये सेंस ग्रेटिफिकेशन जो कि हर एक योनि में, हर एक बॉडी में, हाँ, चाहे वो डॉग का बॉडी हो, आई मीन किसी भी पशु पक्षी, किसी की भी बात करें, वो सेंस ग्रेटिफिकेशन हर बॉडी के साथ है, हर लाइफ में है वो, right? I mean human life is not for sense gratification. हमें स्क्रिप्चर्स बताते हैं, तपो दिव्यम पुत्र का ये नशत्वम, भगवान ऋषभदेव बता रहे हैं ये, ये ट्रांसेंडेंटल ऑस्टेरिटी के लिए है, ये हायर पर्पस के लिए है। और ऑफ कोर्स इस हायर पर्पस के लिए जब हम जीना शुरू करेंगे तो रियल जो ब्लिस जिसको हम ढूंढ रहे हैं अलग-अलग वस्तुओं में, अलग-अलग व्यक्तियों में, वो रियल ब्लिस, वो रियल जो जॉय है, वो ऑटोमेटिकली हमें मिलने वाला है, ऑटोमेटिकली। यस।
बहुत अच्छा, मजा आ गया, मजा आ गया प्रभु जी। मैं बस एक प्रश्न तो बहुत मेरे भी दिमाग में आ रहे हैं, I am sure दर्शकों के भी दिमाग में बहुत सारे प्रश्न आ रहे होंगे, लेकिन मैं अपने मुंह पे पट्टी रखूंगा अब और <laughs> दर्शकों से विनती करूंगा कि आपके दिमाग में कुछ ऐसे अगर प्रश्न चल रहे हैं तो प्लीज यही समय है, लाइव कमेंट बॉक्स में अपना प्रश्न डालिए। आपके प्रश्नों को हम प्रभु जी तक पहुंचाते हैं। जब तक आप वो कर रहे हैं, मैं एक आखिरी प्रश्न पूछता हूँ पट्टी हटा के। <laughs> तो आज का मेरी तरफ से एक आखिरी प्रश्न ये है प्रभु जी कि मैंने बहुत स-, कुछ समय पहले एक प्रश्न पूछा था कि आत्मा अपने पेरेंट्स को कैसे चुन सकती है, वो उसके कर्मों पे और पिछले जन्म में उसने कैसे कैसे कर्म किए हैं और कैसी इच्छाएं रखी हैं, उस हिसाब से उसे गर्भ मिलता है। बहुत डायरेक्टली चूज कर पाना पेरेंट्स को बहुत मुश्किल है।
पूरे जीवन और कई जीवन के ऐसे कर्मों का लेखा-जोखा उसके बेसिस पे डिपेंड करता है। लेकिन क्या एक पति और पत्नी जो साथ में आने आना चाहते हैं और एक अ, आत्मा को अपने गर्भ में इनवाइट करना चाहते हैं, क्या शास्त्रों में इसके बारे में कुछ ऐसी पद्धति दी गई है कि हम किसी स्पेशल तरह के एक आत्मा को इनवाइट करना चाहते हैं? किसी एक मतलब अ, हर कोई एक अलग डिज़ायर रख सकता है, हर दंपति एक अलग डिज़ायर के साथ अलग प्रकार की आत्मा को इनवाइट कर सकता है। क्या ऐसा कुछ है सीक्रेट जो शायद आज भी मुझे लगता है मेडिकल साइंस को इस बारे में पता भी नहीं है, मेडिकल साइंस को लगता है कि आत्मा बस आ जाती है शरीर से और गर्भ में ये, तो शायद उसमें भी बहुत ही शैलो नॉलेज है।
Yeah.
लेकिन मुझे लगता है शास्त्रों में कहीं न कहीं ये साइंस छिपा है कि हम एक स्पेसिफिक तरह की स्पेशल पुण्यात्माओं को इनवाइट कर सकते हैं। हम में से कई दर्शकों को शायद इस बारे में पता भी नहीं होगा। प्लीज़ इसके बारे में बताइए प्रभु जी।
Yeah, thank you so much. This is really nice question. In fact modern science की बात करें तो वो तो आत्मा में विश्वास नहीं कर रही है, तो बाकी तो फाउंडेशन ही नहीं है वहाँ पर इस चीज़ का।
<laughs>
ऑफ कोर्स जैसे एक तो हमने समझा कि जीवात्मा अपने पूर्व कर्मों के कारण उसको शरीर मिलता है। अब वो तो कंडीशन है कि जो भी अब कर्म वो हो चुका है पहले, उसकी जो भी डिज़ायर्स हैं उसके कारण उसको एक बॉडी मिल चुका है। लेकिन अब इस नॉलेज के साथ, जो नॉलेज हमें मिल रहा है, स्पिरिचुअल नॉलेज, उस नॉलेज के साथ आ, कैसे हम अपनी लाइफ को परफेक्ट कर सकते हैं और कैसे हम उसी प्रकार के एक सोल को इनवाइट कर सकते हैं, तो हमारे शास्त्रों में इसका पूरा प्रोसेस दिया गया है। विशेष रूप से जब पति पत्नी, जैसे हमने देखा कि पति पत्नी जब एक दूसरे के संपर्क में आते हैं तो पति के माध्यम से जो जीवात्मा है वो पत्नी के गर्भ में प्रवेश करती है। तो यहाँ पर किस प्रकार की आत्मा वो गर्भ में प्रवेश करेगी या किस प्रकार की आत्मा वो ट्रांसफ़र होगी, हाँ, पुरुष के माध्यम से, वो निर्भर करता है कि जो पति पत्नी है उनकी चेतना कैसी है, उनकी कॉन्शियसनेस कैसी है। क्योंकि उसी प्रकार की अट्रैक्ट, जिस प्रकार की हमारी सोच है, हमारी चेतना है, हाँ, हमारी डिज़ायर्स हैं, उसी तरह की सोल अट्रैक्ट होती है हमसे।
हुँ।
यानी हमारा जो पूरा जीवन शैली है, हमारी जो सोच है, विचारधारा है, वो सब बहुत निर्भर करती है इसके ऊपर। इसीलिए वैदिक शास्त्रों में जो पूरा प्रोसेस दिया गया है, जैसे गर्भाधान एक प्रोसेस है, तो गर्भाधान प्रोसेस यही विधि है जिसके माध्यम से हम एक पुण्य जीवात्मा को या एक ऐसी जीवात्मा जो जो भक्ति के मार्ग पे है, हम उनको इनवाइट कर सकते हैं। हाँ, गर्भाधान सिर्फ एक संस्कार ही नहीं, बल्कि जैसे ओवरऑल जो हम बात करें बाकी के सभी संस्कारों की भी, तो उन संस्कारों को मतलब उनका पालन करने का उद्देश्य यही होता है कि तो हमारा जीवन सुखमय शांतिमय हो और हमारे संपर्क में या हमारे परिवार में जो भी आए वो भी पुण्य आत्मा हो। तो वैदिक शास्त्रों में अलग अलग प्रकार के संस्कार दिए गए हैं जिसकी शुरुआत गर्भाधान संस्कार से होती है। तो इन संस्कारों का उद्देश्य है, इसको प्यूरिफिकेटरी प्रोसेस बोलते हैं। तो गर्भाधान संस्कार हैं, जन्म के बाद कई प्रकार के संस्कार होते हैं, जैसे अन्नप्राश संस्कार है और जो है यज्ञोपवीत संस्कार है। इस तरह से अलग अलग प्रकार के विवाह एक संस्कार है, विवाह भी एक संस्कार है। बहुत से लोग तो जानते ही नहीं, उनको पर मतलब ही नहीं है, पता ही नहीं कि विवाह का उद्देश्य क्या है। तो विवाह एक संस्कार है, उसका एक पर्पस है। पर्पस क्या है कि पति पत्नी, हाँ, एक साथ आकर एक ऐसी संतान को जो कृष्ण भावना भावित हो, जो भगवत भावना भावित हो, ऐसी संतान को जन्म देना। तो ये पति पत्नी को का एक साथ आने का ये उद्देश्य होता है। तो जब इन संस्कारों का पालन किया जाता है, इन नियमों का पालन किया जाता है, यानी धर्म के नियम जो हैं उनका जब पालन किया जाता है, तो फिर आ, परिवार में ऐसी ही संतानें जन्म लेती हैं। इसके विषय में बल्कि मुझे याद आ रहा है, भगवत गीता के पहले ही चैप्टर में अर्जुन इस बात की चिंता कर रहे हैं। उनको चिंता क्या हो रही है, वो युद्ध नहीं करना चाहते हैं और उसके पीछे कई कारण दे रहे हैं कि युद्ध करने से या युद्ध का परिणाम क्या हो सकता है। तो एक कारण वो ये भी दे रहे हैं कि अगर युद्ध होगा तो इस युद्ध में जो वयोवृद्ध हैं, जो सीनियर्स हैं, सीनियर सिटीजन, वो मारे जाएंगे। उनके मारे जाने से क्या फ़र्क पड़ेगा कि अब परिवार में जो धर्म है वो नष्ट हो जाएगा, क्योंकि धर्म के नियमों का पालन पोषण करने वाला कोई नहीं होगा, कोई गाइड करने वाला नहीं होगा, बताने वाला नहीं होगा। तो धर्म यानी जो नियम है, यही जो प्यूरिफिकेटरी प्रोसेस है, इसका पालन करने वाला कोई नहीं होगा। इसका परिणाम क्या होगा? इससे जो कुल की स्त्रियां हैं, हाँ, कुल परंपरा नष्ट हो जाएगी, नियम नष्ट हो जाएगा, नियम नहीं होगा, तो कुल की स्त्रियां दूषित हो जाएंगी। कुल की स्त्रियों के दूषित होने से क्या होगा? क्योंकि एक्सप्लॉइट करेंगे लोग स्त्रियों का, और उसके एक्सप्लॉइटेशन से, उसके दूषित होने से क्या होगा? वर्ण संकर संतानें जन्म लेंगी। वर्ण संकर संतानें यानी अनवांटेड चिल्ड्रन, या ऐसी संतानें जिनको नियम से, धर्म के नियमों से कोई लेना देना नहीं है, ये जो सारे नियम है उनसे कोई लेना देना नहीं है। और जब ऐसी वर्ण संकर संतानें जन्म लेंगी तो इसका प्रभाव परिवार में, समाज में क्या होगा? वो कह रहे हैं परिवार नष्ट होगा, हाँ, और आ, उनको हेल यानी हेलिश नारकीय जीवन जीना पड़ेगा, समाज में अव्यवस्था फैल जाएगी। और हम देख पा रहे हैं क्योंकि अब लोग इन्हीं धर्म के नियमों का पालन नहीं कर रहे हैं, इसीलिए समाज में इतनी अव्यवस्था देखने को मिलती है। हाँ, तो इस साइंस को समझना ज़रूरी है कि ये जो प्रोसेस है, प्यूरिफिकेटरी प्रोसेस, ये कितना इंपॉर्टेंट है।
पिंडदान की जो क्रिया, जैसे हम पितृपक्ष की बात कर रहे हैं, तो स्पेशली ये पिंडदान आज लोगों को नहीं पता है, बहुत से लोग इसको करते भी नहीं है, लेकिन इन सब का परिणाम हमारे जीवन में पड़ता है। जो पितृ हैं, अगर वो संतुष्ट नहीं है, वो खुश नहीं है, तो उसका हमारे जीवन पर प्रभाव पड़ता है। तो ये सारे प्रोसेस को समझना ज़रूरी है। तो यस, प्यूरिफिकेटरी प्रोसेस या जो गर्भाधान संस्कार है, उसका उद्देश्य है कि हम एक कृष्ण भावना भावित संतान को प्राप्त कर सकें। और हमने देखा है कि जो लोग इन नियमों का पालन करते हैं, उनके घरों में जो संतान जन्म लेती है वो बहुत ही पायस होते हैं।
वाह!
उनके अंदर पहले से ही बहुत सारी डिवाइन क्वालिटीज़ देखने को मिलती हैं। यस, तो ये सब कुछ सिस्टम है, ये बाई चांस नहीं है कि कोई भी कहीं भी जन्म ले रहा है, ऐसा नहीं है।
मज़ा आ गया।
तो अगर हम कृष्ण भावना भावित जीवन जी रहे हैं, वैसा ही वातावरण है, तो ऑफ कोर्स परिवार में एक ऐसी ही संतान जन्म लेगी जो आ, ऐसी इच्छा रखती है। तो जैसे मैंने वो भगवद गीता के श्लोक से भी कोट किया था कि वो जीवात्माएं जो भक्ति के मार्ग पे हैं, वो भक्तों के परिवार में जन्म लेती हैं।
बिल्कुल, बिल्कुल।
अगर उनकी यात्रा पूरी नहीं हो सकी है तो अब वो कहाँ जन्म लेंगे?
हुँ।
तो ऐसे ही लोगों, ऐसे ही परिवार के लिए वो इंतजार कर रहे होते हैं। तो ऐसे ही पेरेंट्स वो उनको स्वीकार करते हैं और उस तरह से वो उस परिवार में जन्म लेते हैं।
हुँ। बहुत अच्छा, बहुत अच्छा प्रभु जी, बहुत अच्छा। प्रभु जी शास्त्रों में तो शायद ऐसे कई एग्ज़ाम्पल होंगे, जहाँ शायद माता-पिता ने ऐसा गर्भाधान संस्कार या ऐसी तपस्या की होगी कि ऐसी कुछ पुण्यात्मा उनके गर्भ में आई। कुछ ऐसे एग्ज़ाम्पल्स अगर आप देंगे तो हमारे दर्शकों को बहुत फ़ेथ मिलेगा।
इसमें एक सबसे सुंदर एग्जाम्पल हमने जहाँ से जर्नी की शुरुआत की थी, आ, जैसे हम करदम, हम बात कर रहे हैं, आ, आ, हमने आ, भगवान कपिल देव की। भगवान कपिल देव जो कि उनकी, आ, उनकी माता है देवहूति, और देवहूति के जो पति हैं वो करदम मुनि। तो देवहूति जो है वो स्वयंभू मनु की पुत्री हैं और करदम मुनि जो कि वन में एक मुनि है, भगवान के भक्त हैं। और तो स्वयंभू मनु ने उनका विवाह किया करदम मुनि के साथ। स्वयंभू मनु जो कि राजा हैं और उनकी पुत्री देव, देव, देवहूति जो कि रानी, जो कि राजकुमारी हैं, उनका विवाह उन्होंने करदम मुनि के साथ किया। तो ये तो शास्त्रों से मैं एक एग्जाम्पल दे रहा हूँ कि किस तरह से, चूँकि वो भगवान के भक्त हैं, भक्ति में लगे हुए हैं, हाँ, और तो देवहूति और करदम मुनि, आ, उनका जो जीवन है या जिस तरह से उन्होंने भक्ति में जीवन जिया, और उसका परिणाम क्या हुआ कि उनके घर में स्वयं भगवान, भगवान कपिल देव का जन्म हुआ। तो ऐसे कई उदाहरण हैं। हम भगवान की भी बात करें कि जैसे आ, भगवान श्री कृष्ण की ही अगर हम स्वयं बात करें तो जैसे आ, जो यशोदा हैं या देव, जो देवकी और नंद वसुदेव हैं, उन्होंने ऐसे ही उनको भगवान श्री कृष्ण उनके घर में नहीं आए, उसके लिए उन्होंने कई जन्मों तक तपस्या की। तो यानी ये जो नियम है, तपस्या है, वो कॉन्शियसनेस है, वो एक प्रिपरेशन है।
तो पति पत्नी भी जब इसी चेतना के साथ एक तैयारी करते हैं, गर्भाधान संस्कार का मतलब वो तैयारी कि हम ऐसी ही एक जीवात्मा को गर्भ में आकर्षित करना चाहते हैं या उसको अपने परिवार में लेकर आना चाहते हैं, तो उसके लिए वो नियम दिए गए हैं कि भगवान का नाम जप करना, भगवान का प्रसाद स्वीकार करना, भक्ति के नियमों का पालन करना, तो निश्चित रूप से ऐसी ही जीवात्मा घर में प्रवेश करती है।
मजा आ गया। <laughs> बहुत सारे ऐसे डायनेमिक्स पता चला हमें। और अब मैं प्लेटफॉर्म, अब मैं सही में मुंह पे पट्टी लगाऊंगा and will take now questions of हमारे दर्शकों के हम प्रश्नों को लेना शुरू करते हैं प्रभु जी। तो झटपट से मैं अपनी टेक्निकल टीम से रिक्वेस्ट करूंगा कि ज़्यादा से ज़्यादा प्रश्नों को हम ले सकें और आज के पहले प्रश्न को जल्द से जल्द आप स्क्रीन पर डालिए। तो अरुंधति नायर जी पूछ रहे हैं, क्या मेरा मिसकैरेज में, क्या मेरे मिसकैरेज में मेरी गलती है? सबसे पहले तो अरुंधति जी, हम आपके लिए प्रार्थना करना चाहेंगे कि इस मुश्किल के समय में, अ, भगवान कृष्ण आपको और बहुत ही शक्ति दें और सूझबूझ दें कि आप समझ सकें।
नहीं।
Prabhu ji please, you were saying something.
Yes, Hare Krishna. So हम जानते हैं कि हर जीवात्मा की अपनी एक जर्नी है, अपनी उसकी एक आयु है, हुँ? और ये सब अ, ये आपकी गलती नहीं है, ये अ, उस जीवात्मा की अपनी जर्नी है और उस जर्नी में उसकी आयु, उसका समय उतना ही था, तो उस समय के पूरा होने के बाद अ, वो आगे की अपनी यात्रा में आगे बढ़ता है वो। तो ये हम सभी की यात्रा है, कौन कितने समय तक रहेगा ये हमें नहीं पता है। तो हम अपनी सभी, हम इंडिविजुअल, हमारी जर्नी है, उस जर्नी में हम सभी आगे बढ़ रहे हैं। तो इस बात को ऐसा ना सोचें कि आपकी कोई गलती है उसमें,
बिल्कुल।
आपने जानबूझकर नहीं किया है। यस, उस जीवात्मा की यात्रा थी उतनी तक।
प्रभु जी, ये जो समय होता है ये बड़ा मुश्किल का समय होता है। आप कुछ ऐसा सुझाव दे सकते हैं अरुंधति जी के लिए कि she can get lot of benefit in this, in, इस फेज में? कुछ ऐसी चीजें शायद वो भगवत गीता पढ़ें या कुछ ऐसी चीजें आप बता सकते हैं जिससे कि उन्हें बहुत मदद मिले।
Yes, Bhagavad Gita of course, क्योंकि ये जो स्थिति है इसको समझना ज़रूरी है, इसके कारण को समझना ज़रूरी है और भगवत गीता पढ़ने से वो हमें समझ में भी आती है। और साथ ही साथ जब हम वास्तविकता को स्वीकार करेंगे तो ऐसी सिचुएशन को फेस करने की जो शक्ति हमें मिलती है, ऑफ कोर्स माँ है और हम कितने ही शास्त्रों को पढ़ लें, समझ लें, लेकिन जो हृदय है माँ का, उसमें ऑफ कोर्स वो शोक या वो दुख वो रहेगा। तो दुख का प्रकट करना, शोक का प्रकट करना ये कोई बुरा नहीं है, लेकिन यस, ऐसी स्थिति में हमारा कर्तव्य क्या है, हमें ये सोचना चाहिए। तो ये समझ कर कि वो जो संतान या वो जो जीवात्मा है उसका संग आपके साथ उतने ही समय का था, और बाकी जो रियलिटी है कि यस, जीवात्मा तो हमेशा है, वो हम उसके लिए चैंटिंग कर सकते हैं, नाम जप कर सकते हैं, और जीवन को आगे लेकर चल सकते हैं, अपनी जिम्मेदारी को पूरा करते हुए आगे बढ़ सकते हैं। क्योंकि रुक कर शोक प्रकट करना, सिर्फ वहीं रुक जाना या उससे डिस्टर्ब होना, फिर आगे की यात्रा वो डिस्टर्ब होगी। तो यस, भगवत गीता पढ़िए, उससे आपको बहुत शक्ति मिलेगी। भक्तों के संग में प्रयास कीजिए, रहिए और आगे अपनी जर्नी को आगे लेकर चलिए।
Thank you Prabhu ji, thank you very much. Arundhati ji, हम सब आपके लिए प्रार्थना करेंगे कि इस मुश्किल के समय में आपको बहुत ही हिम्मत मिले। और एक विनती ये भी रहेगी, जैसा प्रभु जी ने बताया, आप भक्ति के ऐसे शास्त्रों का आश्रय लीजिए, भक्तों से मिलिए, उनका आश्रय लीजिए। आपके निकटतम कहीं केंद्र, इस्कॉन का कोई केंद्र है, वहाँ जाइए। वो सब भी अगर नहीं हो पा रहा है तो अपने Hare Krsna TV का एक काउंसलिंग कॉल सेंटर नंबर है जो कि सुबह आठ से रात आठ बजे के बीच में रहता है। आप उस पर कभी भी कॉल कीजिए, ऐसे ही वरिष्ठ भक्त आपको बात करेंगे और आपकी मदद करने की कोशिश करेंगे। धन्यवाद। आगे बढ़ते हैं प्रभु जी, अगला प्रश्न <clears throat> राकेश शुक्ला जी पूछ रहे हैं, मतलब लाइफ में एंजॉय करना गलत है? <laughs>
हाँ, ये बहुत अच्छा प्रश्न है। एन्जॉय करना गलत नहीं है, क्योंकि एन्जॉय करना, ये जो एन्जॉइंग प्रोपेंसिटी है, ये सोल का, ये आत्मा का स्वभाव है। सतचित आनंद, आनंद तो ये इटर्नल, ये कॉन्स्टिट्यूशनल पोजीशन है। आनंद के बगैर आत्मा रह नहीं सकती है।
वाह
तो आनंद प्राप्त करना, आनंद पाने की इच्छा रखना, ये गलत है ही नहीं, ये तो हमारा नेचर है।
वाह।
लेकिन आनंद कैसे प्राप्त करना है, कहाँ प्राप्त करना है, ये समझना है। जहाँ पर आनंद है, जिस रास्ते पर चलने पर आनंद मिलने वाला है, वो रास्ता जानने की, समझने की ज़रूरत है। तो जैसे अभी हम वही डिस्कस कर रहे थे, भगवान ने भगवत गीता में इस संसार के विषय में या जो सांसारिक सुख है या जो सेंस ग्रेटिफिकेशन है उसके बारे में बता दिया। संसार के विषय में उन्होंने बता दिया कि ये दुखालयम अशाश्वतम है, ये दुख का स्थान है और ये टेम्पररी है। उसी तरह से उन्होंने बता दिया कि जो सेंस ग्रेटिफिकेशन है ये खुशी का कारण नहीं है, ये दुख का कारण है, दुख योनया एवते। क्योंकि और जो अगर ये सुख हमें लग भी रहा है तो इसका दो, इसका जो स्वभाव है कैसा है, आद्यंतवंत कौन्तेय, आद्यंतवंत, आदि और अंत, ये शुरू होगा और इसका अंत हो जाएगा। शुरू में ये मीठा लगेगा, बाद में इसका जो रिजल्ट है वो बहुत ही कड़वा होगा। तो ये सब नेचर है। तो जब हम इन बातों को समझेंगे तो हम आ, उस टेम्पोररी या उस जो इल्यूजरी हैप्पीनेस की तरफ नहीं भागेंगे। ये इल्यूजरी हैप्पीनेस है, हमें लगेगा कि ये खुशी है, बड़ी खुशी मिलती है, लेकिन वास्तव में वो खुशी है नहीं। तो हमें सही स्थान पर और सही तरीके से आनंद पाने की ज़रूरत है, और वो तरीका हमें भगवत गीता से सीखने को मिल रहा है।
बिल्कुल
हम भगवान के अंश हैं, तो जब तक भगवान के साथ कनेक्टेड नहीं है तब तक हम हैप्पीनेस एक्सपीरियंस, जो रियल ब्लिस है, वो एक्सपीरियंस नहीं कर सकते।
यस, सिंपल सा उदाहरण है, मछली को पानी से बाहर निकाल कर आप उसे कुछ भी दे दीजिए, सारी सुख सुविधा के साधन दे दीजिए, लेकिन मछली कभी भी संतुष्ट नहीं होगी, क्योंकि उसका स्वभाव है पानी, पानी में रहना। उसी तरह से हम भगवान के अंश हैं, जब तक भगवान से कनेक्टेड नहीं है। भगवान से कनेक्टेड का मतलब क्या है? भगवान ने हमें पूरा गाइडलाइन दिया है, उनके बताए हुए नियमों को जब हम अपने जीवन में उतारेंगे, और हमारे पिता है वो, हमें कैसे खुशी मिलेगी उसका रास्ता दिखा रहे हैं, उस रास्ते पर जब हम चलना शुरू करेंगे तो खुशी ऑटोमेटिकली मिलेगी। और न सिर्फ खुशी, वो हमें वापस इस बर्थ और डेथ की साइकिल से फ्री कर देंगे। तो एंजॉय पाने का दो तरीका है, एक तो है जो सफरिंग की ओर हमें लेकर जाएगा और ज़्यादा हमें डिग्रेड करेगा और ज़्यादा पॉल्यूट करेगा हमारी कॉन्शियसनेस को, लेकिन दूसरा एंजॉय पाने का तरीका है जिसमें आनंद भी है, वो परमानेंट भी है और साथ ही साथ वो प्यूरिफाइंग है, हमारी कॉन्शियसनेस को, हमारी चेतना को शुद्ध करती है। और जैसे ही चेतना शुद्ध होगी तो इस मटेरियल वर्ल्ड के बाद जब तक यहाँ पे है, हमारा समय है, उसके बाद हमें इस भौतिक जगत में दोबारा जन्म नहीं लेना होगा। हाँ, उसके बाद हम वापस अपने ओरिजिनल प्लेस स्पिरिचुअल किंगडम में प्रवेश करेंगे। तो सिंपल, बहुत ही <laughs> मतलब एंजॉय करना है, लेकिन सही गाइडेंस में, सही तरीके से, जो एडवांस करने में हमें हेल्प करे।
वाह,
यस।
बहुत अच्छा प्रभु जी, मजा आ गया। आई होप राकेश शुक्ला जी को समझ में आया होगा कि एंजॉयमेंट इज नॉट बैड, लेकिन कहाँ एंजॉयमेंट ढूंढना है, दिस इज इम्पोर्टेंट. और आप देख सकते हैं हमारे चेहरों पर भी कितना एंजॉयमेंट है। <laughs> हम भी बहुत जम के एंजॉयमेंट करते हैं, लेकिन सही जगह करते हैं, शास्त्रों के अनुसार।
<laughs>
आगे बढ़ते हैं प्रभु जी।
Krishna is source of bliss. Krishna के साथ, कृष्ण के साथ एंजॉय करेंगे, that will give you perfection of life. अगर भगवान से अलग रहकर एंजॉय करने की कोशिश, तो वो लाइफ में सफरिंग्स लेकर आएंगे। यस,
परफेक्ट। अगला प्रश्न अर्चना जी पूछ रही हैं, once आत्मा leaves the gross body, do they still remember their loved ones who are left behind? We say आत्मा gets new gross body, which means new life, new relationship. How do they come? How do they come for Pitrupaksh? I mean, how do they come for Pitrupaksh?
yes.
I mean, uh, यहाँ पे मुझे लग रहा है प्रभु जी, मेन प्रश्न ये है कि क्या जब हम शरीर छोड़ देते हैं तो उस शरीर से रिलेटेड हमारी माँ, हमारे पिता, हमारे दादा दादी, पत्नी, बच्चे, इन, ये सब रिलेशनशिप्स क्या हमें आगे भी याद रहते हैं?
हाँ, आत्मा यानी कि जो एक संबंध है, रिश्ता है, उस रिश्तों को वो जब तक आत्मा अभी उसको दूसरा शरीर नहीं मिला हुआ है, हाँ, क्योंकि उस दूसरे शरीर के मिलने का जो प्रोसेस है, उस प्रोसेस में जो बर्थ का प्रोसेस है, वो इतना पेनफुल प्रोसेस होता है, हाँ, और साथ ही साथ वो भगवान की कृपा भी कहते हैं उसे, उस प्रोसेस में अपने वो पूर्व जन्म की सारी बातों को भूल जाता है। बहुत कम ऐसे सोल्स होते हैं, रेयर सोल्स, जिनको पूर्व जन्म की बातें याद होती हैं। लेकिन इस जन्म से पहले जब हम बात करें कि जो जीवात्मा है, मृत्यु के बाद जैसे हमने पूरी जर्नी बात की कि जो जो भी रिश्ता हो वो पितृलोकों में जाते हैं, उनके लिए एक लोक है पितृलोक जिसको बोलते हैं, वहाँ पे वो वास करते हैं, रहते हैं जब तक उनका समय है। तो ऑफ कोर्स ये जो पितृ हैं, स्पेशली जो पितृपक्ष की हम बात कर रहे हैं, तो पितृलोक में जो हमारे एंसेस्टर्स हैं उनका हमारे वो हमारे रिलेशन को याद रखते हैं। और इसीलिए पितृपक्ष का अर्थ यही है कि उस समय में वो हमसे कुछ एक्सपेक्ट करते हैं, उन हमारे हमारी उनके प्रति कुछ जिम्मेदारी है। ये जो पिंडदान की क्रिया है, श्राद्ध की जो क्रिया है, ये हमारी उनके प्रति जिम्मेदारी है। तो पिंडदान के माध्यम से, तर्पण के माध्यम से या श्राद्ध के माध्यम से हम उनकी जो आवश्यकता है उसकी उसको पूरा करते हैं। तो विशेष रूप से ये जो समय होता है पंद्रह दिन का समय, अश्विन मास में जो कृष्ण पक्ष का समय है, ये पंद्रह दिन का समय जिसको हम श्राद्ध कहते हैं, तो ये समय होता है जब वो हमारे जो पूर्वज हैं एक तरह से उनको उनके लिए लंच लंच का टाइम होता है और वो हमसे एक्सपेक्ट करते हैं कि हम उनको पिंडदान के माध्यम से उनकी जो आवश्यकता है वो पूरी करें। तर्पण यानी जल देना, पिंड यानी वो उनको एक तरह से जो उनकी रिक्वायरमेंट है उसको पूरी करना। तो ये पिंडदान और तर्पण की क्रिया है जिसके माध्यम से हम उनको देते हैं। यस, और इस पॉइंट को मैं थोड़ा सा एक और, क्योंकि ये बहुत बड़ी जिम्मेदारी है, आज लोग इसको भी भूल रहे हैं। श्रीमद् भागवतम के इलेवेंथ कैंटो में इसका वर्णन आता है कि ये जो आ, आ, कैसे अलग अलग लोगों, देवर्षि भूताप्त निर्णाम पितृनाम, देवर्षि यानी देवता, ऋषिगण, ऋषि मुनि जो हैं, देवताओं के प्रति, ऋषि मुनियों के प्रति, भूत यानी कि जो जन सामान्य हैं उनके प्रति, आप्त, आप्त यानी कि जो रिश्तेदार हैं स्वज, हाँ, उनके प्रति, निर्णाम यानी जो स्वजन हैं, और साथ ही साथ पितृनाम, पितृनाम यानी यही जो हमारे एंसेस्टर्स हैं, वो कह रहे हैं उन सब के प्रति हमारी जिम्मेदारी है, हम उनके प्रति ऋणी हैं, क्योंकि उन सभी का हमारे जीवन में योगदान है। न किंकरो न किंकरम रा, न न, न सो वहां पे बताया जा रहा है कि इन सभी के प्रति हम ऋणी हैं। गतो मुकुंदम शरणम शरण्यम, लेकिन जो व्यक्ति भगवान मुकुंद की शरणागति स्वीकार कर चुका है वो सभी ऋणों से मुक्त हो जाता है, सभी प्रकार के ऋणों से मुक्त हो जाता है। यानी भगवान की भक्ति करने से वो ऑटोमेटिकली अपने प्रति, इन सभी के प्रति जो ऋण है उसको पूरा कर देता है, उनकी सारी आवश्यकताएं वो पूरा कर देता है। तो ये भक्ति की शक्ति हमें देखने को मिल रही है कि जब हम भगवान की भक्ति करते हैं, भगवान की आ, बताए हुए रास्ते पर चलते हैं, तो ऑटोमेटिकली इन सभी के प्रति जो हमारे ऋण है उन सभी ऋण को हम पूरा कर लेते हैं। लेकिन यहाँ पर मैं इस बात को अगेन कि अभी जो पितृपक्ष है उसमें जो पिंड दान करना है, उसकी जो भी विधि विधान है उसका पालन हमें करना चाहिए, क्योंकि ये जो स्थिति है वो शुद्ध भक्ति की स्थिति है। जब हमने हाँ, सर्वात्मन शरणम शरण्यम, यानी कि जब हमने पूरी तरह से भगवान को समर्पित कर दिया है, पूर्ण समर्पण का जीवन, हम भगवान को समर्पित जीवन जी रहे हैं, शुद्ध भक्ति का जीवन जी रहे हैं, उस स्थिति में यदि हम इनके प्रति जो भी नियम है, जो भी हमारी जिम्मेदारी है, अगर उसको हम नहीं भी निभाते हैं तो भी वो भगवान उसको पूरा करते हैं, भगवान देखते हैं। लेकिन अभी हमारी स्थिति में ये जो पिंडदान का जो प्रोसेस है, श्राद्ध का जो प्रोसेस है, उसको करना चाहिए। और इसका बहुत ही सरल विधि है। विशेष रूप से पिंडदान या ये जो श्राद्ध की विधि है, इसमें भगवान को भोग लगाकर वो जो प्रसाद है वो पितरों को अर्पित किया जाता है। तो उनको जब हम प्रसाद देते हैं भगवान का, तो इससे वो मुक्त होते हैं, उनको उनकी आवश्यकताएं पूरी होती हैं। तो ये बहुत ही अच्छा प्रश्न है, इसको हम सभी को समझने की आवश्यकता है।
वेरी नाइस, बहुत अच्छा प्रभु जी। आपने इस प्रश्न के थ्रू इस पितृपक्ष में हमें क्या करना चाहिए वो भी बहुत अच्छे से बताया। कई बार लोग कुछ खाने के पदार्थ बनाते हैं और डायरेक्ट भोग लगाते हैं, लेकिन आपने सही तरीका बताया कि कैसे हमें भगवान को भोग लगाना चाहिए, फिर वो प्रसाद बनता है और उस प्रसाद के एक हिस्से को उन्हें अर्पित करना चाहिए। बहुत
सही तरीका यही है, भगवान को भोग लगाया जाता है क्योंकि प्रसाद की वो शक्ति है। बल्कि श्रील प्रभुपाद भगवत गीता के पहले अध्याय में एक श्लोक के तात्पर्य में इस बात को बता रहे हैं कि हालांकि वो बात कर रहे हैं कि कोई भक्ति करता है तो भक्ति की क्या शक्ति है। कोई अगर भगवान की भक्ति कर रहा है तो प्रभुपाद कह रहे हैं कि आ, एक नहीं बल्कि हजारों जो उसके पूर्वज हैं वो मुक्त हो जाते हैं। जैसे हम पिंडदान की क्रिया से किसी एक पूर्वज को हम मुक्त करते हैं या जो भी हमारे कुछ पूर्वज हैं उनको हम मुक्त करते हैं, लेकिन भगवान की भक्ति की ऐसी महिमा है कि अगर आप सिर्फ भक्त बन गए, क्योंकि भक्त तो हर रोज प्रसाद पा रहे हैं, हर रोज वो भगवान को भोग लगा रहे हैं, प्रसाद पा रहे हैं, उनका पूरा जीवन भक्ति में है।
<chuckles>
तो परिवार में कोई एक व्यक्ति अगर भक्ति कर रहा हो तो उस भक्ति की ऐसी महिमा, ऐसी शक्ति है कि हजारों पूर्वज मुक्त हो जाते हैं। तो बल्कि हम सभी को ये प्रयास करना चाहिए कि यस, क्योंकि आज इन नियमों का पालन करना भी, जो ये सारे वैदिक नियम हैं, क्योंकि इन नियमों का पालन करने के लिए बड़ी शुद्धता की आवश्यकता होती है। वैदिक मंत्रों का बड़ा ही अच्छे ढंग से उच्चारण होना चाहिए, ऐसे शुद्ध ब्राह्मणों की आवश्यकता होती है। अनफॉर्चुनेटली समाज में अब ना तो ऐसे शुद्ध ब्राह्मण मिलेंगे जो सारे ब्राह्मणिकल जो रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं उसका पालन कर रहे हों, और आ, मंत्रों का उच्चारण या जो भी नियमों का पालन करना आज लोगों के लिए बहुत मुश्किल है कलयुग में, जब लोग इतने अस्त व्यस्त हैं, त्रस्त हैं अपने जीवन से। तो ऐसी स्थिति में भक्ति जो है सरल मार्ग है, भक्ति सबसे सरल मार्ग है। अपने सारे कार्य कार्य करते हुए सिर्फ उसको भगवान को समर्पित करना है। भगवान कह रहे हैं यत् करोसि यदश्नासि यत् जुहोसि ददासि यत् यत् तपस्यसि कौन्तेय तत् कुरुष्व मदर्पणम। जो भी कर रहे हैं, जो भी खा रहे हैं, उसको भगवान को अर्पित करते हुए, समर्पित करते हुए करेंगे वो भक्ति। और इस तरह का जीवन जिएंगे तो फिर अगर कुछ मिसिंग रह भी गया, कुछ नियमों का पालन नहीं भी हुआ, तो भगवान उसको पूरा करते हैं।
वेरी नाइस, मजा आ गया प्रभु जी। <laughs> मन तो कर रहा है ये एक घंटे का डेढ़ घंटे का शो है, इसे हम एक घंटा और एक्सटेंड कर दें, बहुत सारे प्रश्नों को ले, लेकिन और, और सही में प्रश्नों का सैलाब दिख रहा है। एक काम करते हैं प्रभु जी, कुछ और प्रश्नों को लेते हैं, लेकिन इस बार थोड़ा रैपिड फायर करते हैं, है ना, ज्यादा से ज्यादा प्रश्न ले सकें।
यस, रैपिड फायर, यस।
ठीक है, तो अगला प्रश्न जेरोक्स जी पूछ रहे हैं, एक्चुअली एक मनुष्य का जीवन कैसा होना चाहिए और materialistic world and spiritual world में क्या डिफरेंस है?
मनुष्य जीवन जिस उद्देश्य से मिला है, यानी जो नियम हमें शास्त्रों में दिए गए हैं, उन नियमों के अनुसार जीवन जीते हुए जीवन का जो उद्देश्य है आध्यात्मिक जगत या भगवत प्रेम या भगवान के साथ संबंध, उसको प्राप्त करना है। तो भगवान के साथ संबंध कैसे स्थापित करना है, भगवत धाम को कैसे प्राप्त करना है, ये सारी विधि जो भक्ति योग की विधि है वो शास्त्रों में दी गई है। तो उन नियमों का पालन करते हुए हमें जीवन जीना है। भौतिक जगत और आध्यात्मिक जगत के अंतर की बात करें तो आध्या जो भौतिक जगत है वो आध्यात्मिक जगत की रिप्लिका है। रिप्लिका नहीं कहेंगे उसे, रिफ्लेक्शन, परवर्टेड फॉर्म, यानी यहाँ पर जो भी हम देख रहे हैं, या उसको मैं और सरल बनाता हूँ, परवर्टेड यानी कि जैसे जो आनंद और सुख की बात कर रहे हैं वो आध्यात्मिक जगत में है, उसका बिल्कुल उल्टा है भौतिक जगत, जिसके विषय में भगवान कह रहे हैं दुखालयम अशाश्वतम है, ये दुख का स्थान है, ये टेम्पररी है, अशाश्वतम। लेकिन जो आध्यात्मिक जगत है वो शाश्वत है, इटर्नल है। हाँ, यहाँ पर अलग-अलग प्रकार के दुख, हाँ, जन्म, मृत्यु, बुढ़ापा, बीमारी और तीन प्रकार के और भी कष्ट हैं जिसको अधिदैविक, अधिआत्मिक, अधिभौतिक बोलते हैं, यानी मन और शरीर से मिलने वाला दुख, जो जो दूसरी जीवात्माओं से मिलने वाला दुख और आ, जो है प्राकृतिक आपदाओं से मिलने वाला दुख, ये सब कुछ आध्यात्मिक जगत में नहीं है। आध्यात्मिक जगत में हमारे हमें अपना स्पिरिचुअल फॉर्म मिलता है, भगवान के साथ हमारा एक मधुर संबंध होता है और उस संबंध में रहते हुए बहुत ही ब्लिसफुल लाइफ हम जीते हैं। तो ये अंतर है आध्यात्मिक जगत में और भौतिक जगत में।
वाह, बहुत अच्छा। अगला प्रश्न, रैपिड फायर। <laughs> सुष्मिता श्रेष्ठ जी पूछ रही हैं, Hare Krishna Prabhu ji, this question might be funny but I am curious to know, क्या एनिमल्स से निकली आत्मा को भी स्वर्ग नर्क भोगना पड़ता है?
ये सब कुछ यस कर्मों के ऊपर है। स्वर्ग नर्क की जो गति होती है वो आती है क्योंकि पहले जो एनिमल्स लाइफ का जो साइकिल है, दो तरह से इसमें चीज़ें काम आती हैं। एक तो आता है कि कर्मा, कर्म का सिद्धांत होता है, और एक है डिवाइन अरेंजमेंट। इसको समझेंगे, ये दोनों चीज़ें हैं। डिवाइन अरेंजमेंट मीन्स भगवान की कृपा। जैसे हम भक्ति की बात करें, भगवान की कृपा ये एक फैक्टर है और लॉ ऑफ कर्मा एक फैक्टर है। तो जब व्यक्ति ऐसे ही कार्मिक जीवन जीता है, यानी उसको उसके जीवन में कोई भक्ति या इस तरह का नहीं है, सिर्फ कर्मों के अनुसार कार्मिक जीवन जी रहा है अपना, तो उसके अनुसार तो कर्म का सिद्धांत उसके ऊपर लागू होता है। यानी उस कर्म के अनुसार वो अलग-अलग प्रकार के शरीरों में जाते हुए फिर किसी तरह से मनुष्य शरीर प्राप्त करता है। मनुष्य शरीर के बाद अपने पुण्य और पाप कर्मों के अनुसार वो ऊंचे लोकों में और नीचे लोकों में जाता है। लेकिन एक होता है कृपा, जिसमें भगवान की कृपा होती है। तो हमारे कार्मिक अकाउंट्स जो भी हों, व्यक्ति ने जैसा भी जीवन जिया हो, लेकिन उस डिसीजन मेकिंग में भगवान का हस्तक्षेप होता है। तो जो व्यक्ति भगवान की भक्ति में जीवन जीता है, उसके जीवन में भगवान का भी हस्तक्षेप होता है। तो ऐसे केसेस में हो सकता है कि अगला जीवन उसको अगर किसी कारणवश किसी और शरीर में चला जाए, वो हो सकता है किसी जानवर या पशु पक्षी के शरीर में चला जाए, तो नेक्स्ट लाइफ उसको वापस मनुष्य जीवन मिलेगा या उसको उसी लाइफ से back to home, back to Godhead जाना होगा, ये भगवान की इच्छा पे है। जैसे इसका उदाहरण आता है जो हम देखते हैं गजेंद्र की कथा। तो गजेंद्र मोक्ष की कथा हम देखते हैं। तो अब गजेंद्र जो है वो हाथी के शरीर में है, जो कि अपने पूर्व जन्म में महाराज इंद्रद्युम्न थे, वो भगवान के बहुत ही बड़े भक्त थे, लेकिन किसी कारण उनको शाप मिला और एक हाथी के जीवन में आए वो। लेकिन उन्होंने भगवान को पुकारा, भगवान की प्रार्थना की अपने रक्षा के लिए और भगवान को याद किया उन्होंने, और भगवान उनको अपने साथ ले गए वैकुंठ। <laughs> इस तरह से तो ये भगवान की इच्छा पे है। तो कर्म का सिद्धांत और भगवान की कृपा, ये दो फैक्टर काम करते हैं। भक्ति कर रहे हैं तो फिर हम दैवी प्रकृति माश्रिता, फिर भगवान के कंट्रोल में होते हैं और भगवान चाहेंगे तो किसी भी जीवन से हमें भगवत धाम लेकर जा सकते हैं।
बहुत अच्छा प्रभु जी। अ, प्रभु जी इसी से रिलेटेड प्रश्न आया था, राजेंद्र पिल्ले जी पूछ रहे थे क्या स्वर्ग से भी भक्ति करके हम जा सकते हैं गोलोक?
स्वर्ग से भी यस, ऊपर के जो भी लोक हैं, उच्च लोक, वहां से हम आगे बढ़ सकते हैं, लेकिन ज्यादातर क्योंकि स्वर्ग में जो ऑपुलेंस है, ऐश्वर्य है, बहुत ज्यादा है, यानी जो मटेरियल ऑपुलेंस है, ये ये भी बात समझना ज़रूरी है। कई लोग सोचते हैं स्वर्ग मतलब भौतिक जगत से ऊपर, लेकिन हमें समझना होगा ये जो एक जो भौतिक जगत है, जो यूनिवर्स है, उसका स्ट्रक्चर कैसा है। जो भूलोक है ये बीच में है और इसके ऊपर भूअर लोक, स्वर लोक, जनलोक, तपलोक, महर लोक और फाइनली टॉप पे है सत्यलोक। उसी तरह से नीचे लोअर प्लेनेटरी सिस्टम है जिसमें अतल, वितल, सुतल, तलातल, रसातल, पाताल, तो ये सारे के सारे जो प्लेनेटरी सिस्टम है, यानी इसमें जो ये सिस्टम है, ये पूरा भौतिक जगत है। तो यदि कोई स्वर्ग लोक में भी है तो वो भौतिक जगत में ही है, नंबर वन। और जो हम बात कर रहे हैं कि यस, बहुत स्वर्ग लोकों में जो सुख है, भौतिक सुख, वो बहुत ज़्यादा है। और जब व्यक्ति बहुत ज़्यादा भौतिक सुख में आसक्त रहता है, भोग ऐश्वर्य प्रसक्ता नाम तयोपहित चेतसाम, तो वहाँ जो स्थिति है स्पिरिचुअल अपलिफ्टमेंट की बड़ी मुश्किल होती है।
बहुत व्यक्ति जब भोग और ऐश्वर्यों में आसक्त हो जाता है तो आध्यात्मिक जीवन में प्रगति करना बहुत मुश्किल होता है। तो बल्कि ये जो मनुष्य जीवन है ये ज़्यादा फेवरेबल सिचुएशन है, आध्यात्मिक जीवन में प्रगति करने के लिए बहुत ज़्यादा फेवरेबल सिचुएशन है। और ये जो सृष्टि बनाई गई है उसी तरह की, क्योंकि यहाँ पर हम इस बात को जब हम कष्ट भोगते हैं, जब व्यक्ति बहुत ज़्यादा सुखी हो जाता है ना, तो सुख में बंध जाता है, उसको लगता है यहाँ से जाने की ज़रूरत क्या है, इतना अच्छा तो है, हम आध्यात्मिक जगत की बात कर रहे हैं, क्या प्रॉब्लम है यहाँ पे। बहुत से लोग इसी सुख के कारण बंध जाते हैं। लेकिन इस मृत्यु लोक में या पृथ्वी पे कम से कम हमारे जीवन में जो कष्ट हैं वो कष्ट हमें याद दिलाते हैं कि नहीं, ये स्थान जो है वो सुख का स्थान नहीं है। तो कम से कम वो रीज़न हमें स्पिरिचुअल वर्ल्ड में या स्पिरिचुअल लाइफ में आगे बढ़ने में हेल्प करेगा। तो स्वर्ग लोक से मुश्किल है, इसलिए लोग पहले स्वर्ग लोक से आते हैं वापस पृथ्वी पे और फिर यहाँ से वो भक्ति करके आगे बढ़ते हैं।
वाह, वेरी नाइस। आगे बढ़ते हैं प्रभु जी। अ, अगला प्रश्न अरुंधति जी पूछ रही हैं कि if the soul is in grain then even Mata ji also has the same grain, so exactly where is the soul? कहने का मतलब कि अगर एक माता भी उस ग्रेन को खा रही है तो सोल तो उनके शरीर में भी आता है, तो ये ट्रांसफर हमेशा मेल टू फीमेल क्यों होता है? <laughs>
यस, रही बात जैसे हमने देखा कि अन्न के माध्यम से वो प्रवेश कर रहा है, तो जो सिस्टम है ऑफ कोर्स किस प्रकार का अन्न खाते हैं, क्योंकि अन्न इसका जो हमारी चेतना पे बहुत असर पड़ता है। जैसे कहते हैं ना, कहावत है कि जैसा खाए अन्न वैसा होवे मन।
हम्म।
अन्न हम कैसे खा रहे हैं उन सब का हमारे जीवन, हमारी चेतना पे प्रभाव पड़ता है। आपका जो प्रश्न है बिल्कुल कि यस, आ, लेकिन सिस्टम जो बनाया गया है, जो जीव जो जन्म लेता है, शरीर प्राप्त करता है, उसका जो सिस्टम है वो सिस्टम यही है कि पुरुष के माध्यम से जो जीवात्मा है वो स्त्री के गर्भ में वीर्य कण के माध्यम से स्त्री के गर्भ में प्रवेश करता है। स्त्री यानी जहाँ पर वो सारे मटेरियल एलिमेंट्स हैं, हाँ, और जब जीव प्रवेश करता है और वो मटेरियल एलिमेंट्स वो दोनों संपर्क में आते हैं, एक्शन शुरू होता है।
वाह!
तो क्योंकि भले ही हम अन्न खा रहे हो, जो स्त्री हैं वो अन्न खा रही हो, लेकिन वहाँ पर सोल का उस उसका रोल नहीं है। हाँ, कॉन्शियसनेस का रोल है वहाँ पर। हम जो अन्न खाते हैं, किस प्रकार का अन्न खा रहे हैं, किस प्रकार का हमारा फूड है, आ, उसका बहुत प्रभाव पड़ता है। इसीलिए शास्त्रों में देखेंगे तो जो कुकिंग है, कौन कर रहा है कुकिंग, कुकिंग के बाद क्या वो भगवान को भोग लगाया जा रहा है, हम क्या खा रहे हैं, कैसे खा रहे हैं, ये सब कुछ बहुत ही साइंटिफिक है। अगर हम अन्न खा रहे हैं, भगवान को भोग लगाकर प्रसाद के रूप में स्वीकार कर रहे हैं, तो वो हमारी कॉन्शियसनेस को प्यूरिफाई करती है, हाँ, वो हमारी चेतना को।
हम्म।
तो ऐसा भी नहीं कहेंगे कि जीव जीव का जो जन्म है उस पर सिर्फ पिता का ही प्रभाव पड़ रहा है, माता का भी उसमें बहुत बड़ा रोल है, हाँ, क्योंकि दोनों का ही जीव सिर्फ प्रवेश कर रहा है पिता के माध्यम से, लेकिन अन्न जो दोनों ही जो हम प्रसाद पा रहे हैं, फूड जो भी हम ले रहे हैं, हमारी जो भी कॉन्शियसनेस है उसका प्रभाव संतान के ऊपर पड़ता है।
तो ऑफ कोर्स पहला सोर्स वो पिता ही बनता है, उसकी जैसी कॉन्शियसनेस है उसी के अकॉर्डिंग जो जीवात्मा प्रवेश करती है। आगे की जर्नी में भी हमारी जो कॉन्शियसनेस है इस गर्भाधान संस्कार से आगे की जो जर्नी है उसमें भी बहुत बड़ा रोल है। इसीलिए जो गर्भवती महिलाएं, माताएं हैं, उनको ये शिक्षा दी जाती है कि इस पूरे गर्भ के दौरान उनको शास्त्रों का अध्ययन करना, भगवान का नाम जप करना, चिंता न करना, ये सारी बातें बताई जाती हैं। शास्त्रों का अध्ययन करेंगे तो जो संतान जन्म लेती है वो बहुत ही ज़्यादा आप देखेंगे संस्कार होंगे उनके अंदर, उनकी स्पिरिचुअल अंडरस्टैंडिंग बहुत स्ट्रांग होगी और आगे चलकर वो आध्यात्मिक मार्ग पे आगे बढ़ते हैं।
और आपने एक बहुत अच्छी बात बताई प्रभु जी कि उस दौरान एक माता अ, खाद्य पदार्थों को भगवान को भोग लगा के प्रसाद खा सकती। वो कितना इम्पोर्टेंट।
ये हम सभी को हर स्थिति में करना चाहिए, क्योंकि ये भगवत ये बहुत ही साइंटिफिक है। इस हम सिर्फ इस खाने के प्रोसेस को अगर चेंज करें तो हमारे जीवन में बहुत बड़ा परिवर्तन आ सकता है। नाम जप करना और प्रसाद पाना, श्रील प्रभुपाद कहते हैं कि सिर्फ दो कार्य यदि व्यक्ति करे, भगवान को भोग लगाकर प्रसाद पाए और भगवान का नाम जप करे, तो कह रहे हैं इससे ही वो अपने जीवन की जो सिद्धि है, सफलता है, वो उद्देश्य है, उसको प्राप्त कर लेगा। बाकी के बहुत सारे नियमों का पालन अगर नहीं भी करता है, केवल भगवान को भोग लगाकर प्रसाद पाना और भगवान का नाम जप करना, ये इतना पावरफुल टेक्निक है कि ये पूरी कॉन्शियसनेस को प्यूरिफाई करके हमारी जो जीवन की सिद्धि है उसको दे सकता है।
वाह! मजा आ गया। <laughs> आशा करता हूँ हमारे जितने भी यहाँ दर्शकों के जो शायद अभी तक ये दो चीज नहीं कर पा रहे हैं, आप अपने जीवन में ऐसी कुछ परिस्थितियां लाइए कि आप भगवान के नाम का भी जप करें, अपने पूरे दिन में थोड़ा समय निकालें और भगवान का नाम जप करें और जो कुछ भी घर में बनाएं उसे भगवान को भोग लगाएं। और शायद उसमें भी कुछ ऐसे नियम हैं प्रभु जी, कुछ ऐसे पदार्थ ही हैं जो भगवान को भोग लगाने चाहिए, कुछ चीजें नहीं लगानी चाहिए। इसके बारे में भी अगर थोड़ा आप डिटेल बता दें, क्योंकि आपने बहुत कुछ इस बारे में बोला था।
हाँ, इसका भी है, क्योंकि भगवान को जब हम भोग लगाते हैं तो भगवान को क्या पसंद है, भगवान ने हमें क्या शिक्षा दी है, उसके अनुसार भोग लगाना चाहिए।
हम्म।
ऐसा नहीं कि हमें जो कई बार लोग सोचते हैं कि जो हम खाते हैं, जो खाते हैं मतलब मीट, मांस या इस तरह की चीज़ें भी हम भोग लगा सकते हैं क्या? नहीं, ऐसा नहीं है। भगवान ने भगवत गीता में बहुत ही क्लियरली पत्रम पुष्पम फलम तोयम यो मे भक्त्या प्रयच्छति। तो ये जो शुद्ध शाकाहारी सात्विक जो फूड है, जो हम कुक करते हैं, बनाते हैं, उसको भगवान को प्रेम पूर्वक अर्पित करना है। और इसको अर्पित करने की एक विधि है। विशेष रूप से जब हम भगवान को भोग लगाते हैं तो जो भी प्रिपरेशन है, जो भी हमने बनाया है, भगवान की एक विशेष उनकी अपनी थाली होती है और उसमें हम सारे आइटम जो अलग-अलग आइटम बनाए हैं वो सब रखते हैं और हर एक आइटम जो बनाया है उसमें एक तुलसी पत्र डालते हैं और तुलसी पत्र डालकर भगवान के सामने उसको रखते हैं और भगवान से प्रार्थना करते हैं। तो अगर हमें वो मंत्र अभी नहीं भी है तो हम भगवान से हरे कृष्ण महामंत्र का जप करते हुए, हरे कृष्ण महामंत्र का उच्चारण करते हुए भगवान से प्रार्थना कर सकते हैं कि प्लीज़ आप इसे स्वीकार कीजिए। तो दो मिनट, पाँच मिनट जो भी अभी शुरू करने में, बाकी तो नियम है इसके, लेकिन इस तरह से हम भगवान को भोग लगाकर और फिर प्रसाद के रूप में स्वीकार करें। ये जो प्रसाद है, ये जो भगवान की कृपा है, ये हमारी कॉन्शियसनेस को प्योर करती है, शुद्ध करती है। तो प्रसाद पाने के भाव से जब उसको आप स्वीकार करेंगे तो आपकी चेतना को शुद्ध करेंगे। तो इस तरह से इसको आप कर सकते हैं।
बहुत अच्छा। बहुत अच्छा प्रभु जी। प्रभु जी
फल है, दूध है, शाक सब्जी है, ये सब कुछ जो भी प्रिपरेशन है ये आप भोग लगा सकते हैं।
क्या ऐसा कह सकते हैं प्रभु जी कि अ, कोई भी तामसिक आहार भगवान को हम नहीं भोग लगा सकते? जैसे कि मांस ये सब आपने बोला, क्या उसमें ये लहसुन, प्याज़ ये भी आता है?
हाँ, yes,
ये भी बहुत तामसिक
thank you so much for reminding. Yes, हाँ, ये बहुत अच्छा पॉइंट है क्योंकि भगवान को तामसिक फूड नहीं कि, और ये जो अनियन गार्लिक है ये तामसिक तमोगुणी कहे जाते हैं। हाँ, तो भगवान को हम शुद्ध सात्विक सतोगुणी जो है वो भोग लगाते हैं। और ये भी अपने आप में एक विषय, बहुत ही डिटेल सब्जेक्ट है, बट जब इनको भी समझेंगे, mode of goodness, mode of passion, mode of ignorance, किस तरह से ये हमारे जीवन पे प्रभाव डालता है, हमारे विचार, हमारा खान पान, हमारा रहन सहन, सब कुछ इन्हीं तीन गुणों पर आधारित है। जितना ज़्यादा हम सतोगुण में रहने का प्रयास करेंगे, हमारा जीवन सुखमय शांति में होगा। तो सतोगुणी, यस, भगवान को भोग लगाएं और प्रसाद लें।
आज मैं देख रहा हूँ प्रभु जी कि हमारे अ, मतलब शो तो ऑलमोस्ट खत्म होने आया है, ऑलमोस्ट 300 प्लस लाइव व्यूअर्स हैं और मैं देख रहा हूँ कई सारे नए ऐसे व्यूअर्स हमारे बीच आए हैं, दर्शक हमारे बीच आए हैं। आप हम सबके लिए एक बार हमें क्या वो हरे कृष्ण महामंत्र भी बताना चाहेंगे कि हमें जो जप करना चाहिए या फिर भगवान को भोग लगाने से पहले इसका जप करना चाहिए, उसे एक बार हमारे लिए थोड़ा बता पाएँगे दर्शकों के लिए?
यस, नाम जप विशेष रूप से आ, जैसे अलग अलग युगों में भगवान को प्राप्त करने की, भगवान को प्रसन्न करने की विधि है। कृते यध्यायतो विष्णु त्रेतायाम यजतो मखय। तो सतयुग में जो विधि रही है वो ध्यान की विधि है। त्रेता युग में जो विधि है वो यज्ञ की विधि है। द्वापरे परिचर्यायाम, द्वापर युग में जो विधि रही है वो है भगवान की अर्चा विग्रहों की सेवा करना। कलौ तद हरि कीर्तनाद। लेकिन कलयुग में अगर हम सिर्फ भगवान के नाम का जप करते हैं, कीर्तन करते हैं, तो वही लाभ जो सतयुग में ध्यान करने से, वो भी सैकड़ों हजारों वर्षों तक, त्रेता युग में यज्ञ करने से, द्वापर युग में अर्चा विग्रह की सेवा करने से मिलता है, वही लाभ इस कलयुग में केवल भगवान का नाम जप करने से प्राप्त हो सकता है।
हुँ, वाह!
तो अगर हम बहुत सारे नियमों का पालन नहीं भी कर पाते हैं, शास्त्रों में दिए गए नियमों का पालन, तो बेसिक जो रूल्स दिए गए हैं कलयुग में हमारी स्थिति को देखते हुए, वो ये है कि हम नाम जप करें। और नाम जप की विधि बड़ी ही सरल है। आ, उसमें जो भी अगर आप आ, आस, आपके आसपास में कोई इस्कॉन सेंटर है, आप वहाँ पे आ, संपर्क करके आप आ, वहाँ से चीज़ों को सीख सकते हैं, समझ सकते हैं। लेकिन जस्ट एक माला जिसके माध्यम से हम नाम जप करते हैं, जिस पे हम नाम जप करते हैं, तो उसमें सबसे पहला मंत्र जो हम उच्चारण करते हैं, जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवास आदि गौर भक्त वृंद। तो ये सब मंत्र इनफैक्ट आपको Hare Krishna TV चैनल से भी ये सब मिल जाएगा। तो एक बार इस मंत्र का उच्चारण करने के बाद प्रार्थना के भाव से हर एक मन के पर हरे कृष्ण महामंत्र का उच्चारण करते हैं। तो एक माला जो है उसमें 108 बीड्स होती हैं, यानी 108 बार हम इस महामंत्र का उच्चारण करते हैं। Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare। और विधि बहुत ही सरल है, इसमें इसी मंत्र को बोलना है, इसका उच्चारण करना है और इसको ध्यानपूर्वक सुनना है। हर एक सिलेबल को बोलना और सुनना। ये जो साउंड है, ये जो ट्रांसेंडेंटल, ये जो नाम है, ये ट्रांसेंडेंटल साउंड वाइब्रेशन है। इस वाइब्रेशन को एक्सपीरियंस करना है, इसको बोलना और सुनना है। इससे आप ये जो नाम का प्रोसेस है, ये नाम जप करने की जो विधि है, ये हमारी कॉन्शियसनेस को प्योरीफाई करती है। चेतो दर्पण मार्जनम है, ये चित्त का मार्जन करती है। जैसे जैसे हृदय शुद्ध होगा, भगवान के साथ हमारा संबंध और मजबूत होगा, भगवान के और करीब होंगे, भगवान के द्वारा जो दी गई जो शिक्षा है, जो नियम है, उसको बड़ी सरलता से अपने जीवन में हम पालन कर सकेंगे। और जैसे जैसे आप इस रास्ते पर चलेंगे, आपकी लाइफ में एक एक डिफरेंट जो एक्सपीरियंस है, एक सुखमय, शांतिमय, एक ब्लिसफुल लाइफ जिसे कहते हैं, आप वो एक्सपीरियंस कर सकेंगे। तो बहुत ही सिंपल प्रोसेस है। इस प्रोसेस को जस्ट फॉलो करना शुरू करिए और डिवोटीज एसोसिएशन अगर आपको मिल सके, भक्तों के संग में रहते हुए इन छोटी छोटी एक्टिविटीज़ को करना शुरू करिए, आपकी पूरी लाइफ में एक अमेजिंग ट्रांसफॉर्मेशन होगा। Yes, you will be very happy in all situation, in all circumstances. So just do that. Hare Krishna.
बहुत बहुत धन्यवाद प्रभु जी। आइए दर्शकों, ये जो लास्ट मैसेज है प्रभु जी का, इसे हम टेक होम मैसेज लेके चलते हैं और हमें से जितने भी नए लोग जुड़े हैं, आप सबसे भी विनती करूंगा आते रहिए और हमें जरूर बताइए कि इन शोज से आपके जीवन में क्या बदलाव आ रहा है। हम प्रश्न तो आपका लेना ही चाहते हैं, लेकिन प्रश्न के साथ-साथ कुछ ऐसे कमेंट्स भी सुनना चाहते हैं कि इन सब शोज से आपके जीवन में कैसा बदलाव आ रहा है। आपके कमेंट्स, विश्वास मानिए, हर किसी को इंस्पायर करेंगे, हमें भी। धन्यवाद प्रभु जी, बहुत मजा आया आज के शो में, बहुत सारे प्रश्नों पे चर्चा हुई, आत्मा की जर्नी और हमें पितृपक्ष में कैसा क्या करना चाहिए पितरों के बेनिफिट के लिए, खुद के बेनिफिट के लिए, और जीवन में हम खुश रह सकते हैं इस भक्ति मार्ग में भी, इनफैक्ट ज्यादा खुश रह सकते हैं। बहुत कुछ सीखने को मिला। धन्यवाद प्रभु जी। आशा करते हैं कि आप आते रहेंगे और हमें ऐसे ही बहुत सारे डायनेमिकल प्रश्नों के जवाब मिलेंगे और बहुत ही साधारण रूप में। धन्यवाद।
Thank you so much for giving me this opportunity. I'm really grateful. Thank you so much, all wonderful audience, devotees. Hare Krishna.
Hare Krishna Prabhu ji. धन्यवाद दर्शकों, आशा करते हैं अगली बार फिर मिलते हैं इस अमेजिंग शो में Hare Krishna TV की Aapke Mann Ki Baat हमारे साथ। धन्यवाद।